Hello guys, welcome again to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you're watching BSCG lectures. तो जैसा कि गाइस आप सभी को मालूम है BZYCT-131 आपका सब्जेक्ट कोड है एंड एनिमल डाइवर्सिटी आपके बुक का नाम है। एंड देन हम यूनिट 8 पढ़ रहे थे। यूनिट 8 में हमारा Arthropoda जो था टॉपिक चल रहा था। देन उससे प्रीवियस वीडियो में हमने पार्ट 4 में कुछ, अ, क्लासेस के बारे में पढ़ा जो कि Uniramia के क्लासेस थे, जो कि आपका चिलोपोडा था, डाइप्लोपोडा था, पोरोपोडा था एंड सिम्फाइला था, ठीक है। देन क्लास जो आपका 5 क्लास जो था, पांचवा क्लास जो कि आपका इंसेक्टा, इंसेक्टा था, जो कि काफी बड़ा टॉपिक था, इसलिए हमने इसके लिए एक और पर्टिकुलर वीडियो, अ, लेके आए हैं। देन उसके बाद क्या है, एक और आपका पार्ट आएगा सिक्स्थ पार्ट। देन उसके बाद आपका ये Arthropoda जो चैप्टर है बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा एंड देन खत्म भी हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि गाइस बहुत बड़ा ये Arthropoda फाइलम, तो इसको पढ़ने और समझाने में काफ़ी टाइम लगता है। अगर मैं, अ, क्या कहते हैं एक छोटा सा वीडियो बना दूं तो देन आप सभी को समझ में नहीं आएगा अच्छे से। तो ये डिटेल्ड वीडियो में आपको सभी चीज़ों को जानना बहुत ज़रूरी है। देन उसके बाद हम आ जाते हैं, अ, अपने TELEGRAM Channel पे। तो देन आप हमारे TELEGRAM Channel को सब्सक्राइब कर सकते हो, at the rate bio lecturer है, लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे भी जाके आप सब्सक्राइब कीजिए। वहां पे आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो जाइए फटाफट जाके सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। बहुत सारे वहां पे मटेरियल है। देन उसके बाद हम आ जाते हैं अपने टॉपिक पे, यानी हमारा टॉपिक क्या था। तो गाइज हमारा टॉपिक था, अ, क्लास इंसेक्टा, ठीक है। 4 क्लास खत्म करने के बाद हम पांचवी क्लास में जो आए हैं, अ, देन वो हमारा क्लास है इंसेक्टा। तो इंसेक्टा में जैसा कि आप सभी को मालूम है बहुत सारे कीड़े मकोड़े आपने आसपास देखे होंगे, है ना, वो सारे के सारे आपके क्या है इंसेक्टा में आते हैं। जैसे कि कॉकरोच हो गया, लेडी बर्ड हो गया, या फिर कहें, आ, आ, क्या कहते हैं मेंटिस हो गया, या मैं कहूँ ग्रास हॉपर हो गया, सारे क्लास 5 यानी इंसेक्टा को बिलोंग करते हैं। तो इंसेक्टा स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को फटाफट जाके सब्सक्राइब करिए एंड बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दिए ताकि हमारे वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। देन बात करें क्लास इंसेक्टा की, तो यहाँ पे लगभग लगभग 1 मिलियन से ज्यादा स्पीसीज आपको मिल जाएंगे, ठीक है। देन उसके बाद है यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे बहुत सारे स्पीसीज ऐसे हैं जो कि आपके इंसेक्ट्स को बिलोंग करते हैं ना, and all the other species of animal combined, ठीक है। और इसमें क्या है और भी बहुत सारे जो एनिमल्स की जो स्पीसीज है इसमें हमने क्या है कंबाइन कर रखा है। तो देन बात करें हम इसमें इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स की इंसेक्ट्स की, तो इंसेक्ट्स के 3 मेन फीचर होते हैं। जैसा कि मैंने बहुत बार बताया भी है, जब इंट्रोडक्शन मैंने स्टार्ट करा था Arthropoda का, तब भी मैंने इस चीज के बारे में बताया था। तो देन इसमें क्या है आपका, इसमें 3 टैगमेटा प्रेजेंट होता है, यानी अगर हम बात करें बॉडी में जो सेगमेंट होता है, ट्रू मेटामेरिक सेगमेंट है, अ, इसे हम क्या कहते हैं मेटामेरिक सेगमेंट, तो यहाँ पे जो आपका जो सेगमेंटेशन है, पहला जो सेगमेंटेशन होता है वो टैगमेटा के बेसिस पे होता है, है ना। तो देन ये जो टैगमेटा है ये आपका आ, क्या है सेगमेंट, ये आपका थ्री रीजन में बांटा जाता है, हेड, थोरेक्स एंड एब्डोमेन, ठीक है। हेड, थोरेक्स एंड एब्डोमेन। अगर मैं छोटा सा एक पिक्चर बनाऊं तो कुछ इस तरीके से आपका कॉकरोच होता है ना, हाँ? ठीक है। तो ये वाला जो रीजन हो जाता है ये आपका हेड कहला जाता है, ये वाला रीजन आपका, ये वाला रीजन क्या कहलाता है गाइस, तो ये आपका हो गया थोरेक्स रीजन एंड ये वाला रीजन आपका एब्डोमेन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो तीनों रीजन है ये पूरा एकदम प्रॉपरली यहाँ पे डिफाइन हो रखा है। कहने का मतलब है जब हमने पिछली क्लासेस में पढ़ा और क्या कहते हैं बहुत सारे एनिमल्स के बारे में जब हमने पढ़ा, इंसेक्ट्स के बारे में पढ़ा, तो उसमें क्या था कि ये तीनों रीजन जो हेड और थोरेक्स रीजन क्या था पूरी तरीके से आइडेंटिफाई नहीं था। ये सिफेलोथोरेक्स हो जा रहा था, कभी एब्डोमेन और थोरेक्स जुड़ के ट्रंक बना ले रहा था, है ना। तो देन यहाँ पे क्या है, तीनों चीज डिस्टिंक्टली एकदम क्या है यहाँ पे डिस्क्राइब होती है क्लास इंसेक्टा में, ठीक है। हम बात करें थोरेक्स भी यहाँ पे थ्री रीजन में बढ़ता है, ठीक है, वन टू थ्री अगर बांटना चाहे तो इसमें हम थ्री रीजन में बांट सकते हैं, ठीक है। ये एक होता है आपका प्रोथोरेक्स, हम आगे वाले को क्या कहते हैं, प्रोथोरेक्स कहते हैं, थोरेक्स, इसको हम मीजोथोरेक्स कहते हैं क्योंकि ये क्या होता है बीच में होता है। देन ये जो तीसरा वाला जो रीजन होता है इसे हम मेटाथोरेक्स कहते हैं, थोरेक्स, ठीक है। तो अभी हम इसके बारे में और भी आ, क्या है डिटेल में पढ़ेंगे। तो देखिए क्या है, थ्री पेयर्स ऑफ लेग इसके प्रेजेंट होते हैं, टू पेयर ऑफ विंग्स भी इनके पास होते हैं। कहाँ पे होते हैं, तो ये वाला जो थोरेसिस रीजन है, थोरेसिस या मैं कहूँ थोरेक्स रीजन में इनके प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, कुछ ऐसे इंसेक्ट्स भी होते हैं जिनके पास विंग्स नहीं होता है, बहुत से आपने देखे भी होंगे। देन इंसेक्ट्स जो है इनको हम कैसे कनकर करते हैं, ये सारे स्पीसीज आपके टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट को बिलोंग करते हैं ना, यानी ये कंप्लीटली क्या है, ये स, सारे इसके जो वैरायटी हैं ये लगभग लगभग टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट को ऑक्यूपाई कर चुके हैं, वैसे एनिमल आते हैं इसमें। कुछ ऐसे भी हैं जो कि आपके क्या है एक्वेटिक हैबिटेट को इन्वेड कर चुके हैं, यानी एक्वेटिक हैबिटेट में जाके वो वहां के अनुकूल वो ढल चुके हैं, ठीक है। कुछ स्पीसीज है, ठीक है, सबकी बात नहीं करें, कुछ स्पीसीज है। देन इंसेक्ट जो इफेक्ट करता है हमारी इकोलॉजी को, इन सब चीजों के बारे में आप जानते होंगे, ह्यूमन लाइफ को कई तरीके से इम्पैक्ट करता है। जैसे कि हम बात करें इंसेक्ट्स की, तो ये दोनों ही हमारे फ्रेंड्स भी है, फो भी है किसी इंसान के लिए, है ना। जैसे जैसे क्या हो रहा है, एवोल्यूशन हो रहा है, है ना, उसमें एवोल्यूशन में आपको क्या फ्लाइट देखने को, उड़ने की कैपेसिटी देखने को मिल रही है इंसेक्ट्स में। एंड इनमें जो एक लेयर होता है इनके ऊपर, इसमें एक लेयर होता है जिसको हम क्यूटिकल कहते हैं, ये नॉन सेलुलर लेयर होता है जिसे हम क्या कहते हैं गाइस, क्यूटिकल कहते हैं। ये जो क्यूटिकल होता है गाइस, ये होता है इम्परमेएबल होता है, इम्परमेएबल, परमिएबल। इसका मतलब ये है कि इसमें किसी भी तरह का वाटर का जो एब्जॉर्प्शन है या किसी भी आ, क्या कहते हैं सब्सटेंस का एब्जॉर्प्शन इसके स्किन के थ्रू नहीं हो सकता। इनका जो मेम्ब्रेन एक तरह से इम्परमेबल है। वैसे तो आपका क्यूटिकल नॉन सेलुलर लेयर होता ही है, बट इनका जो क्यूटिकल है अदर सब्सटेंस का फ्लो भी यहाँ पे नहीं होने देता है इनके बॉडी के थ्रू। देन इनमें एक स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक ये होता है, पेक्युलर कैरेक्टरिस्टिक ये होता है कि इसके अंदर ट्रैकियल रेस्पिरेशन सिस्टम पाया जाता है, ठीक है। Some of the factor that contribute their success in land, और यही आपका जो फैक्टर है जो कि आपका बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, जो कि एक तरीके से लैंड पे वो एक तरीके से जिस सक्सेशन कर पाया या एक तरीके से जो ये फैक्टर है, है ना, उसको यहाँ पे सर्वाइवल कंडीशन मतलब अडॉप्ट कर पाया, इसका सर्वाइवल कंडीशन को वो ट्रैकियल रेस्पिरेशन सिस्टम के कारण ही हो पाया ऐसा। देन बात करें हेड जो होता है इंसेक्ट्स का, वो कॉम्पोजिट स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप आसानी से उसे समझ जाओ, काफी ज्यादा क्या है हमें ध्यान से उसे समझने की कोशिश करनी पड़ती है। देन बात करें इसमें पेयर ऑफ एंटीना होता है, जैसे कि हमें प्रीवियस क्लासेस में था। Then pair of compound compound eyes भी होते हैं इनमें। देन उसके बाद थ्री ऑसेलीज भी होते हैं। ऑसेलीज जस्ट राइट क्या होते हैं ये ऑसेली लाइट रिसेप्टर होते हैं, मैंने बताया था। अब बाकी देखने वाली बात है तो ये कंपाउंड आई से ही देख पाते हैं, ठीक है, ऑसेली से नहीं देख पाते, जस्ट लाइट को रिसेप्ट कर पाते हैं। देन थ्री पेयर इनके पास क्या है, अपेंडेजेस मिल जाएंगे माउथ पार्ट्स के पास, है ना, तरह तरह के, जैसे कि आपका क्या है पेयर ऑफ मैंडिबल्स मिल जाएगा and two pair of maxilla मिल जाएगा, है ना। एंड सेकंड पेयर जो मैक्सिला है वो फ्यूज होके आपका क्या है लेबियम बना लेता है, जस्ट वो क्या कहेंगे हम उसे लोअर लिप भी कह सकते हैं ना, लो लोअर, हाँ लोअर लिप भी कह सकते हैं। तो जस्ट ये लेबियम बना लेता है, labium just lower lip like structure होता है। एंड देन मैंडिबल जो है आपका वो कवर्ड होके फ्रंट में ऊपर की तरफ आपका अपर लिप बना देता है, लेब्रम, ठीक है। इसमें क्या होता था कि जब हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा था तो टू पेयर ऑफ मैंडिबल्स हुआ करते थे वहां पे, है ना, लेकिन यहाँ पे एक पेयर ऑफ मैंडिबल जो है गायब है। देन वो क्या बना लेता है, आ, मतलब कवर होके एक अपर लिप का फॉर्मेशन करता है, जिसे हम लैब्रम कहते हैं। लैबियम, लैब्रम याद रखिएगा, लैबियम अपर लिप को कहते हैं और आ, क्या कहते हैं लैब्रम, सॉरी लैबियम हम लोअर लिप को कहते हैं एंड लैब्रम जो है हमारा अपर लिप होता है, ठीक है। एंड देन उसका जो इंटीरियर रीजन है, बकल कैविटी जिसे कहते हैं, उस वहां पे आपको क्या है मीडियन लोब लाइक प्रोसेसेस होता है, जिसके ये जो एपिफ्राइनेक्स होता है, ठीक है। एपिफ्राइनेक्स, एपिफ्राइनेक्स मैं बताऊंगा, जस्ट एपिफ्राइनेक्स वैसा एरिया होता है जहां से वो क्या है, ईयर तो नहीं कंटेन करते हैं, जैसे फ्राइनेक्स आपका होता है क्या कि जस्ट फ्राइनेक्स, तो जस्ट वैसा फ्राइनेक्स एरिया है जहाँ पे वो क्या करते हो, मान लीजिए कि किसी में लंग्स वगैरह हो तो देन वो क्या है यहाँ से अगर मुंह के थ्रू सांस लेते हो तो देन क्या है यहाँ से आपका गैसियस एंड क्या कहते हैं फूड वाला जो पाइप दोनों के बिटवीन जो आपका क्या है एक जंक्शन पॉइंट होता है, उसको हम एपिफ्राइनेक्स कहते हैं, ठीक है।
देन बात करें, ये जस्ट आपका एराइज कहाँ होता है, तो जस्ट लेबियम से आपका एराइज होता है। लेबियम कहाँ पे है, तो जस्ट ये आपका लोअर, अ, क्या कहते हैं लिप है, है ना। देन बात करें हम इसका जो हेड है, इसको थ्री सेगमेंट्स में बांटा जाता है, जिसको मैंने बता दिया आपका हेड जो है, हेड वाला जो रीजन है, थोरेक्स वाला रीजन है ना, उसको थ्री सेगमेंटेड में बांटा जाता है, प्रोथोरेक्स, मेसोथोरेक्स एंड मेटाथोरेक्स। इसके बारे में मैंने बता दिया। देन टर्गम जो है थोरेसिस का, इंसेक्ट का, उसको हम नोटम कहते हैं। जैसे कि हमने बनाया था ना, टर्गम बनाया था ना, इस तरीके से, इस तरीके से जो इसमें सेगमेंटेशन होता है, तो ऊपर वाले को हम क्या कहते हैं, टर्गम कहते हैं, नीचे वाले को स्टर्नम कहते थे ना, स्टर्नम, वेंट्रल लेयर को, ठीक है, डोर्सल को हम टर्गम एंड वेंट्रल को हम स्टर्नम कहते थे। देन इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम एक तरीके से नोटम भी कहते हैं, ठीक है। इसके थोरेसिस सेगमेंट के जो टर्गम जिसे हम कहते हैं, इसके पूरे रीजन को हम ये कहते हैं। देन उसके बाद हमारा जो पेयर अप आपका क्या है, विंग्स मिल जाएगा, जो कि articulate with meso and metathorax से आर्टिकुलेटेड रहता है, ठीक है। यानी जो मीजो वाला रीजन, अगर मैं इसका ये बनाऊं, क्या नाम है, थोरेक्स रीजन बनाऊं, ये देखो ये इंसेक्ट, इसको और थोड़ा नीचे कर देते हैं, तो देन यहाँ पे इस तरीके से, तो यहाँ पे ये देखिए तीन रीजन हो गया, ये वाला आपका क्या हो गया, प्रो हो गया, ये मीजो हो गया और ये मेटा हो गया, ठीक है। यहाँ पे थोरेक्स आप बाद ऐसा समझ लेना, थोरेक्स है, ठीक है, pro meso, prothorax, mesothorax and metathorax है ये, ठीक है। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि जो पेयर ऑफ विंग्स होता है वो कहाँ पे मिलेगा, एक मीजो पे मिलेगा, एक मेटा पे मिलेगा, यानी एक विंग्स जो बनेगा कुछ इस तरीके से बनेगा मेटा पे, है ना, ये सॉरी मीजो पे, एंड एक विंग्स आपका क्या बनेगा, पैरा के पास बनेगा, ठीक है, पैरा कह रहा हूँ, मेटा पे बनेगा, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पे आपके पेयर ऑफ विंग्स होते हैं, ठीक है। किसी भी इंसेक्ट्स की बात कर ले हम, उसमें आपको पेयर ऑफ विंग्स मिल जाएंगे। देन उसके बाद क्या है, टू पेयर ऑफ विंग्स, हाँ। देन उसके बाद प्रिमिटिव इंसेक्ट जो है वो क्या होता है कि फ्लाई नहीं कर पाता है, ठीक है, वो उस, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, एप, इसको कहते हैं एप्टेरिगोट्स कहते हैं, ठीक है। जो प्रिमिटिव क्या थे इंसेक्ट्स थे, वो क्या नहीं कर पाते थे, फ्लाई नहीं कर पाते थे। देन उसको हम क्या कहते थे, एप्रिकॉट्स, नहीं एप्रिकॉट कह रहा हूं, एप्टेरिगोट्स कहते थे, ठीक है, समझ गए। देन कुछ हायर है जो कि अपने क्या है, अपने विंग्स को लॉस कर चुके हैं, यानी अब उनमें क्या है, उड़ने की क्षमता नहीं रही है, उनके पास विंग्स नहीं रहे हैं। तो यानी आपको, अ, क्या कहते हैं, प्रिमिटिव में भी मिलेगा और कुछ हायर फॉर्म्स में भी आपको क्या है, विंग्स नहीं मिलते हैं। देन पेयर ऑफ लेग्स इनके पास होता है, अ, तो ये कौन से रीजन में, तो थ्री थोरेसिस सेगमेंट में, तीनों थोरेसिस सेगमेंट जो है वहां पे आपको मिल जाएगा। देन बात करें हम इसके लेग की, तो लेग का कोई स-, अ, मतलब यहाँ पे नाम दे रखा है स्ट्रक्चर का। देखिए यहाँ पे क्या है, ये जो आपके थ्री रीजन है, यहाँ पे लेग जो है थ्री नहीं है, फाइव, फाइव, हाँ फाइव है।
तो आपका जो लेग है यानी इंसेक्ट का जो लेग है वो फाइव, अ, क्या कहते हैं पार्ट्स को कंबाइन करके बनता है। अगर मैं बात करूँ, अगर इसका लेग बनाऊँ तो कुछ इस तरीके का लेग होता है। ये आपका ये वाला जो हो गया ये आपका कॉक्सा कहलाता है, ये आपका कॉक्सा कहता है, कहलाता है। देन उसके बाद ये नीचे में आपका क्या है, ये वाला जो रीजन है, ये वाला रीजन आपका फीमर कहलाता है। क्या कहलाता है गाइस? फीमर। और आप सभी को मालूम होगा कि ह्यूमन बीइंग की सबसे बड़ी हड्डी भी आपकी फीमर ही होती है। देन उसके बाद यहाँ पे एक और हड्डी बनता है इस तरीके से, ये इस तरीके से, हाँ, इसको हम, हाँ यहाँ पे देखिए क्या है, कॉक्सा और फीमर के बीच में आपका क्या है, ये ट्रोचेंटर है, ठीक है, ट्रोचेंटर। देन उसके बाद ये वाला जो रीजन है ये आपका टीबिया कहलाता है। एंड ये जो सबसे लास्ट वाला है यहाँ पे, ये वाला, ये वाला आपका क्या कहलाता है, ये हो गया आपका टेरसस हो गया, ठीक है, टेरसस। चाहे तो आप इन सभी को याद भी रख सकते हैं। ये जो लेग के जो पार्ट होते हैं इसमें छोटे-छोटे सीटास भी प्रेजेंट होते हैं ना, सीटा है ना, सीटा प्रेजेंट होते हैं। अ, तो देन आप इनको चाहो तो याद भी कर सकते हो, इनके स्ट्रक्चर को, इनके पार्ट्स को, लेग्स के। देन उसके बाद जो लेग है आपके डिफरेंट इंसेक्ट्स के वो वेरियसली मॉडिफाइड होते हैं, ठीक है, जैसा उनको क्या है फंक्शन सूट करता है। जैसे कि अगर वो वॉकिंग करते हैं या फिर फूड कलेक्ट करते हैं तो देन उसका उसके ही अकॉर्डिंग क्या होता है, लेग्स होता है, ठीक है। उड़ने वालों का थोड़ा अलग होता है, चल, और जो जमीन पे रहते हैं उनका थोड़ा अलग होता है, ठीक है। तो देन उड़ने वालों का आप देखे होंगे ज्यादातर क्या होता है, लेग्स काफी लंबे लंबे होते हैं, ठीक है, उनका ज्यादा लेग्स का यूज भी नहीं होता है। देन बात करें हम यहाँ पे है क्या लिखा है, ये जो एब्डोमेन होता है ये आपका 9 से लेके 11 सेगमेंट को अगर कंपोज कर दें तो ये आपका एब्डोमेन बनता है। यहाँ पे आपका नौवा स्टार्ट हो जाएगा, यानी ये, ये वाला जो नौवा कह रहा हूँ, हाँ नौवा सेगमेंट स्टार्ट हो जाएगा, 1 2 3 4, मतलब क्या है ये, abdomen is composed of 9 to 11 segment, ठीक है, 9 से 11 सेगमेंट में आपका क्या है एब्डोमेन कहलाता है। चलो ये मैं बाद में बताऊंगा। देन उसके बाद यहाँ पे क्या है, एब्डोमेन जो है pair of sensory structure bear करता है, जैसे कि एनल सर्काई। एनल सर्काई जो है जो कि आपके एनस के पास प्रेजेंट होता है, जस्ट ये सेंसरी ऑर्गन है, सेंसरी स्ट्रक्चर जिससे कि वो सेंस कर पाता है। जस्ट ये इलेवेंथ सेगमेंट में होता है, यानी लास्ट वाला जो आपका सेगमेंट है वहां पे ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। देन बात करें यहाँ पे जो इंट्रोटोमिनेंट ऑर्गन जो है मेल्स के अंदर जो कि ट्रांसफर में मदद करता है, स्पर्मेटोजोआ। स्पर्मेटोजोआ के बारे में मैंने बताया था स्पर्मेटोजोआ क्या होता है। तो स्पर्मेटोजोआ जस्ट स्पर्म का एक बैग होता है जो कि एक प्रोटीनेशियस लेयर के अंदर होता है, ठीक है। ये जस्ट क्या है फीमेल बॉडी के अंदर बनाया जाता है, है ना। ये जस्ट इस तरीके से स्पर्म का बैग होता है, इसे हम स्पर्मेटोजोआ भी कहते हैं, ठीक है। देन उसके बाद सॉरी स्पर्मेटोफोर कहते हैं इसे, सर स्पर्मेटोजोआ तो बाद में ट्रांसफर होता है। देन उसके बाद क्या है ओवी, अ, क्या है ओविपोजिटर, अ, इन फीमेल्स, ठीक है। बाद में ये जो स्पर्मेटोजोआ है वो क्या है, फीमेल्स के अंदर डिपोजिशन कर दिया जाता है। देन एग्स क्या होते हैं, इससे फर्टिलाइज हो जाते हैं ना, जो कि प्रेजेंट होते हैं उसके जेनेशियल सेगमेंट में, किसके, फीमेल के। देन उसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पे स्ट्रक्चर है कॉकरोच का। तो ध्यान से आप देख लीजिए किस तरीके से इसका स्ट्रक्चर होता है। तो यहाँ पे सबसे पहला स्ट्रक्चर है, ये क्या है, फिलीफॉर्म एंटीना है, जस्ट ये सेंसरी ऑर्गन से सेंस कर पाते हैं। देन उसके बाद हमारा नेक्स्ट ऑर्गन आता है कंपाउंड आई। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों तरफ क्या है, कंपाउंड आई है। और ये कौन से रीजन पे प्रेजेंट होते हैं, filiform antenna and compound eye, तो ये हेड रीजन में, अ, कंटेन करते हैं। देन ये प्रोटोनम, प्रोटोनम जस्ट इसका जो क्या कहते हैं, यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, अ, ये जस्ट हेड से लगा हुआ रीजन होता है, है ना, इसलिए हम इसके ऊपर इसको हम क्या कहते हैं, प्रोटोनम कहते हैं, ठीक है। देन उसके बाद आता है आपका थोरैक्स रीजन। थोरैक्स में आप देख रहे होगे यहाँ पे थ्री रीजन है, है ना। तो यहाँ पे देख रहे होगे पहला आपका क्या है, अ, यहाँ पे मीजो, प्रो कहाँ गया, प्रो कहाँ गया भाई, तो प्रो आपका ये प्रो, हाँ ये प्रो, प्रोथोरेक्स यही होगा, ठीक है, जो जिसे हम प्रोनोटम भी कह रहे हैं ना, प्रोथोरेक्स, ठीक है। ये जो ऊपर वाला जो सरफेस इसको प्रोनोटम कहेंगे एंड देन इसको पूरे को हम क्या कहेंगे, प्रोथोरेक्स कहेंगे। देन इसके बाद आता है आपका मीजोथोरेक्स, फिर उसके बाद आता है आपका ये वाला रीजन मेटाथोरेक्स, ठीक है। देन जो आपका ये लेग देख रहे हैं प्रोथेरेसिस लेग, तो ये जस्ट आपका कौन से रीजन में है, ये जस्ट देख रहे होंगे आप प्रोथोरेक्स वाले रीजन पे इस तरीके से जुड़ा हुआ है, इसलिए हम इसको प्रोथोरेसिस लेग कहते हैं। देन मेटाथोरेसिस लेग या मेटाथोरेक्स लेग हम किसे कहते हैं, तो देन यहाँ पे देख सकते हैं मेटाथोरेक्स है, और यहाँ जो मेटाथोरेक्स पे जो लेग प्रेजेंट होता है उसे हम मेटाथोरेक्स लेग भी कह सकते हैं, है ना। यहाँ पे ये देखिए ये वाला लास्ट वाला। एंड देन यहाँ पे मीजोथोरेक्स जो है, मीजोथोरेक्स आप देख रहे होंगे, मीजो, अ, थोरेक्स लेग जो है आपका मीजोथोरेक्स रीजन में क्या है, अटैच्ड होता है, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं टू पेयर ऑफ विंग्स होते हैं, मैंने बताया। पहला जो विंग्स होता है उसको हम क्या कहते हैं, टैगमिना कहते हैं, क्या कहते हैं, टैगमिना। देन जो चौथा विंग होता है, चौथा कह रहा हूँ, अ, मतलब नेक्स्ट जो आपका पेयर ऑफ विंग होता है वो आपका हिंड विंग होता है, ठीक है। जस्ट ये फ्लाई में हेल्प करता है ये हिंड विंग। देन उसके बाद एब्डोमेन आप देख सकते हैं, ये पूरा रीजन जो है ये तीनों खत्म होने के बाद प्रो मेट, मेजो मेटा खत्म होने के बाद आपका ये एब्डोमेन आता है। ये एब्डोमेन आपका जाके एनल सर्काई पे खत्म होता है। ये देखिए ये वाला जो रीजन है ये एनल सर्काई होता है, जस्ट ये सेंसरी ऑर्गन होता है, ये एनस हो गया इसका। तो ये कॉकरोच को हम क्या है, पेरी प्लेनेटा भी हम कहते हैं, ठीक है। इसका एक्सटर्नल ऑर्गेनिज्म है ये, ऑर्गेनाइजेशन हमने देख लिया। देन माउथ पार्ट की बात करें हम तो माउथ पार्ट को भी काफी, अ, ज्यादा क्या है, अ, अलग-अलग तरीके से बांटा जाता है। यहाँ पे बात करें इंसेक्ट जो है जो एडेप्ट कर चुके हैं वैरायटी ऑफ फूड हैबिटेट्स को, है ना, तो देन वो क्या है आपके जो उनका जो माउथ पार्ट है, उनका जो ऑर्गन ऑफ फीडिंग है उसमें भी क्या है वेरिएशन आपको देखने को मिलेगा, मॉडिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे कि पिछले जो क्या थे आपके जो भी ऑर्गेनिज्म थे, जैसे कि अगर हमने क्या कहते हैं प्रोन के बारे में ही पढ़ा या फिर क्या कह रहे हैं, अ, क्या नाम है प्रोन, प्रोन ही मान लेते हैं, ठीक है। तो प्रोन के बारे में पढ़ा तो उसमें क्या आया कि जो माउथ का डेवलपमेंट है वो प्रॉपरली नहीं था, है ना।
एक तरीके से प्रॉपरली नहीं था, तो देन क्या है जैसे जैसे वैरायटी बढ़ती गई खाने की, है ना, उनको ज़्यादा खाने को मिलने लगा तरह तरह के पकवान है, तो देन वो क्या है उनमें मॉडिफाई हो गया माउथ, है ना। देन वो मॉडिफाइड कैसे कैसे हुआ तो मैं बताता हूँ। ये दो टाइप से हुआ है। पहला जो माउथ पार्ट है वो एडप्ट करता है बाइटिंग को, यानी अगर कोई वैसा इंसेक्ट है जो कि चबा के खाता हो खाने को, है ना, च्यूइंग सॉलिड फूड, तो देन वो क्या है वो उस टाइप का उसका माउथ जो पार्ट है वो अलग तरीके से डेवलप होता है, है ना। These are consider more primitive, ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम मोर प्रिमिटिव कहते हैं। देन उसके बाद जो वैसे ऑर्गेनिज्म है जो कि क्या है जो सक अप करके क्या है अपने लिक्विड फ्लूइड को टेक टेक करते हो, इनटेक करते हो, तो देन वो क्या है आपके सक सकिंग के थ्रू क्या है क्या है आ, अपने फूड को लेते हैं, जैसे कि आपके मच्छर वगैरह हो गए ना, आ, मक्खी वगैरह हो गए, तो ये जस्ट इस तरीके से होते हैं। देन यहाँ पे क्या है derive the former from the former of elongation certain component then loss their certain other, ठीक है। तो बहुत सारी ऐसी ऐसी चीजें हैं। देन उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या है, मतलब एलोंगेट हो जाता है उसका जो एक जो क्या कहते हैं सक सकर स्ट्रक्चर होता है वो क्या हो जाता है, लंबा हो जाता है, एलोंगेट स्ट्रक्चर हो जाता है, जिसके थ्रू वो शक करके अपने भोजन को इनटेक कर सकते हैं, ठीक है। देन बात करें बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप की, तो उस टाइप के ऑर्गेनिज्म का जो माउथ होता है, बात करें बहुत सारे इंसेक्ट्स में होता है, जैसे कि प्रिमिटिव आपके एप एप्टेरिगोट्स की बात करें जिसमें मैंने बताया था विंग्स नहीं होते, उनमें भी आपका क्या है कैसा होता था कि वो बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप होते थे। देन क्रिकेट भी हो गया आपका, ग्रास हॉपर भी हो गया, कॉकरोच भी हो गया, ये किस टाइप के हैं, ये just biting and chewing type वाले आपके इंसेक्ट्स हैं। देन इसकी बात करें हमें इसमें क्या है, अनपेयर्ड आपको लेब्रम मिल जाएगा, जिसकी बात मैं कर रहा था, अपर लेयर अपर लिप जो होता है ना वही लेब्रम होता है आपका। देन ये माउथ में हो गया। देन उसके बाद मैंडिबल जो है और एक पेयर ऑफ मैक्सिला है वो आपको अलोंग अदर साइड मिल जाएगा, ठीक है, अलोंग द साइड, इन्हीं के साइड मिल जाएगा, किसके, लेब्रम के, दिखाऊंगा मैं। देन उसके बाद लोअर लिप जो है आपका वो आपका क्या कहलाता है, लेबियम कहलाता है, लेबियम, ठीक है। एंड देन मीडियन हाइपोफाइनेक्स जो है ये क्या है, behind the mouth, just mouth के बिहाइंड होता है, माउथ के जस्ट ऊपर होता है। तो यहाँ पे आ, काफी सारे रीजन को आ, क्या है डिफाइन किया गया है। ये देखिए ये जो ऊपर वाला जो स्ट्रक्चर होता है इसको हम क्या कहते हैं, लेब्रम कहते हैं, labrum just upper lip. Then उसके बाद यहाँ पे दो मैंडिबल स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, जो कि मैंडिबल क्या होते हैं, काइटिनस, काइटिनस सब्सटेंस के बने होते हैं, काइटिनोवस, ठीक है। देन ये क्या होते हैं, काफी ज्यादा स्ट्रांग भी होते हैं एक तरीके से। देन ये क्या है, ग्राइंडिंग रीजन होता है, जस्ट इसको काटना वाटना हो, पीटना हो तो ये जस्ट इनसे मैंडिबल के थ्रू कर लेते हैं। देन हाइपोफ्राइनेक्स जो हो गया ये जस्ट इनका इस तरीके से प्रेजेंट होता है, ठीक है। हाइपोफ्राइनेक्स से भी काफी सारा इनका फंक्शन होता है। देन बात करें यहाँ पे साइड में दो मैक्सिला होता है, maxilla just a sensory organ या फिर कहें आ, क्या कहते हैं हाँ सेंसरी ऑर्गन होता है सेंस करने के लिए। देन यहाँ पे लेबियम देख रहे होंगे आप, ठीक है, लेबियम में भी बहुत सारे पार्ट होते हैं, इसको मैं आगे डिस्क्राइब करूंगा। देन इसके बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं इसका जो हेड है, हेड पोर्शन है, यहाँ पे ऑसलस देख रहे हैं, यहाँ पे ऑसलाई क्या है, थ्री पे थ्री होते हैं ना शायद, हाँ थ्री होते हैं ऑसलिस ऑसलाई। तो देन यहाँ पे आप ऑसलाई देख सकते हैं। देन इसके बाद कंपाउंड आई है, कंपाउंड आई अजीबो गरीब तरीके से बनाया है यहाँ पे, इस तरीके से तो होता नहीं है, बट चलिए मान लेते हैं हम ये कंपाउंड आई है। देन उसके बाद ये मैक्सिला आप देख सकते हैं, लेबियम इधर होगा, लेब्रम इधर होगा, ठीक है। जो आपका मैक्सिला है जस्ट लेटरल साइड में प्रेजेंट होता है, ठीक है। देन उसके बाद मैंडिबल भी आपने देख लिया। तो देन इसके बाद हम आ जाते हैं नीचे। जब मैंडिबल आपका होता है वो आपका क्या होता है, स्ट्रांगली स्क्लेरोटाइज्ड होता है, स्क्लेरोटाइज्ड होता है, यानी काफी ज्यादा क्या होता है, मजबूत टाइप होता है, क्योंकि उसका जो काम ही होता है कि उसको काटना पीटना वाला काम होता है ना, यानी च्यूइंग मोलर रीजन है ना, मोलर रीजन होता है, जस्ट उसे चबाने वाने के लिए उस पार्ट का यूज करता है। ये जो प्रोवाइड करता है, मतलब ये जो प्रोवाइड करता है स्ट्रॉन्ग मसल्स के थ्रू है ना, और आर्टिकुलेटेड विद दी क्रैनियम, जो कि क्या है, क्रैनियम से उसका जो हेड वाला जो पोर्शन है उससे क्या होता है, मैंडिबल क्या होता है, जुड़ा रहता है। देन उसके बाद मैक्सिला की बात करें, इसके भी कई सारे पार्ट्स होते हैं, कई सारे पार्ट से बन के बनता है मैक्सिला आपका। तो जस्ट बात करें हम मैक्सिला की, तो देखिए आपका जो मैक्सिला है ये आपका क्या है, प्रॉक्सिमल पार्ट की बात करें तो यहाँ पे बेसल कार्डो मिल जाएगा, एंड दूसरा जो आपका क्या है, फैटल, सॉरी फैटल कह रहा हूँ, फ्लैट डिस्टल स्टाइप्स मिल जाएंगे, ठीक है। स्टाइप्स कैरी करता है टू लोब, ठीक है, एक इनर लेसनिया एंड दूसरा आउटर ग्लिया, ठीक है। आ, मैं आपको बना के दिखा देता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे वैसे दे नहीं रखा है तो फिर भी मैं एक बार कोशिश करता हूँ बना के दिखा दूँ आपको। तो देन यहाँ पे आप देख रहे होगे मैक्सिला, तो मैक्सिला में ये जो आपका रीजन है, ये वाला रीजन, इसको हम स्टाइप्स कहते हैं। क्या कहते हैं, स्टाइप्स। देन उसके बाद ये वाला जो रीजन है इसको हम क्या कहते हैं, पैल्प कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस, पैल्प। इसको लिख दो पैल्प, चलिए पैल्प, ठीक है। तो देन ये कुछ आपके रीजन हो गए। देन उसमें यहाँ पे और भी स्ट्रक्चर हो गए। ये वाला जो रीजन है इसको हम क्या कहते हैं, लेसनिया कहते हैं, ठीक है, एल ए सी। एंड ग्लिया जो है, ये वाला ग्लिया, जी एल ई ए, ठीक है, ग्लिया कहते हैं, सॉरी क्या कह रहा हूं मैं, गैलिया कहते हैं इसको, और इधर ले आते हैं गैलिया, ठीक है। तो यही इनर गैलिया और क्या है, इनर लेसनिया और आउटर गैलिया की बात की गई है यहाँ पे। टाइप जो है यहाँ पे क्या है, एक आउटर और ज्वाइंटेड पैल्प होता है, है ना, क्या होता है वो आउटर रीजन होता है और एक ज्वाइंटेड पैल्प होता है। जो पैल्प होता है एक सेंसरी स्ट्रक्चर होता है, जो कि क्या है, जस्ट इंसेक्ट को चेक करना हो कि भाई फूड की क्वालिटी कैसी है, ताजी है, पुरानी है, जस्ट वो क्या है अपने आ, ये पैल्प कह लूं या फिर मैं कहूँ क्या कहते हैं मैक्सिला से वो चेक कर लेते हैं। देन उसके बाद हम बात करें इसमें क्या है, पेयर ऑफ क्या है, नहीं By means of lacinia and glia जो फूड जो होते हैं ना स्क्रैप्ड कर पा, मतलब इनटू माउथ, है ना, जो कि फूड को क्या है स्क्रैप कर पाते हैं माउथ में। एंड देन क्या है they are also used for cleaning, ठीक है, अपने आप को साफ करने के लिए भी। देखा होगा आपने मक्खियों के पास भी ये क्या है, स्टैक मैक्सिला लाइक स्ट्रक्चर देखा होगा, जो कि अपने आप को साफ करने के लिए वो यूज करते रहते हैं, कभी चेक करना मक्खियों में। देन लेबियम की बात करें तो लेबियम आपका कंपेरेबल जो स्ट्रक्चर है वो जस्ट क्या है टू द मैक्सिला, है ना, labium just comparable to the maxilla है, जस्ट मैक्सिला ही आपका मॉडिफाई होके आपका क्या है, ये लेबियम बना लेता है, ठीक है। एंड क्या है फ्यूज्ड हो जाता है मीडियन लाइन में। एंड ये जो बेसल पोस्ट मेंटम जो एरिया है, है ना, वो क्या है प्रॉक्सिमल सब सब मेंटम, क्या है डिस्टल मेंटम, ये ये सारे पार्ट्स हैं, इन सभी के बारे में बताऊंगा, ठीक है। जस्ट ये किसके पार्ट है, तो ये जस्ट आपके लेबियम के पार्ट है। क्या है गाइस, लेबियम के पार्ट है। तो ये मेंटम कैरीज करता है प्री मेंटम को फ्रंट में, एंड देन प्री मेंटम जो है उसमें फोर लोब्स होते हैं फ्रंट में, दो आपके ग्लोसिया होते हैं, देन दो आपके पैराग्लोसिया होते हैं लेटरली, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से होते हैं। ग्लोसिया जो है टुगेदर बना के पैराग्लोसिया बनाते हैं, एंड जो आपका क्या है लिगुला भी कहलाता है। प्रीमेंटम जो है कैरी करता है pair of jointed palps laterally, and then hypothorax hypopharynx जो है जस्ट लोब होता है माउथ के बिहाइंड, है ना, जो कि डक्ट होता है एक तरीके से सलाइवरी ग्लैंड की तरह, है ना, जस्ट वो ओपन होता है अपने बेस में, समझ रहे होगे। वो जो हाइपोफ्राइनेक्स का काम है जस्ट सलाइवरा को, सलाइवरा कह रहा हूँ, सलाइवा को आ, ये क्या कहते हैं रिलीज करने का, वहां पे ग्लैंड ओपन होता है। देन बात करें यहाँ पे स्ट्रक्चर बना के दिखाता हूँ, तो जस्ट आपका किस तरीके का होता है, आ, इस तरीके से ये ऊपर अपर पार्ट हो गया, देन उसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके से बनता है, है ना। देन उसके बाद क्या है यहाँ पे से देख लेते कलाकारी करके, कितना बढ़िया कलाकार हूं मैं। देन ये हो गया आपका मैक्सिला हो गया। देन यहाँ पे आपका एक और रीजन बनाना था, आ, ये वाला, ठीक है, ये जस्ट आपका क्या हो गया, ये जस्ट पैराग्लोसला हो गया। देन बात करें हम यहाँ पे ये वाला जो हो गया, ये वाला रीजन, इसको हम क्या कहते हैं, सब मेंटम कहते हैं, सब मेंटम। देन इसके बाद ये वाला जो हो गया इसको हम मेंटम कहते हैं, क्या कहते हैं, मेंटम। देन उसके बाद ये वाला जो है रीजन है इसको हम मैक्सिला कहते हैं, ठीक है, बोथ आर मैक्सिला। एंड उसके बाद यहाँ पे बात करें इसकी, इस रीजन की, तो ये होता है हमारा पैरागोसला, पैराग्लोसिया, सॉरी पैराग्लोसिया।
ठीक है। देन उसके बाद ये जो इसके अंदर भी एक पार्ट होता है, ये वाला जस्ट इस वाले रीजन में, इसको हम कहेंगे ग्लोसिया। क्या कहेंगे? ग्लो ग्लोसा, ठीक है। देन उसके बाद ये जो दोनों ही रीजन है, ये आपका क्या कहलाता है, ये दोनों रीजन मिलके आपका कहलाता है लिगुया कहलाता है, ठीक है। देन और भी कुछ बचा क्या? आइए आपके लेबियल पल्प्स हैं, इसको पल्प भी कहते हैं ना, जो सेंसरी स्ट्रक्चर है इसको हम लेबियल पल्प भी कहते हैं। कोई दिक्कत? ठीक है, कुछ इस तरीके से इसका पूरा का पूरा स्ट्रक्चर होता है, इसको हम पूरे को हम लेबियम कहते हैं, पूरे स्ट्रक्चर को हम लेबियम कहते हैं, ठीक है। लेबियम मैंने बना दिया बहुत अच्छे से। ये जस्ट यही वाला स्ट्रक्चर है, मैं दिखा देता हूँ आपको। ये वाला कहाँ गया, हाँ, ये देख रहे हैं लेबियम, ठीक है। इस, तो इसमें ज्यादा आपका क्या है, अच्छे से बताया नहीं है, लेबलिंग नहीं की गई है अच्छे से, एक एक पार्ट का नाम नहीं दिया है, तो जस्ट मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया। यहाँ पे जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर देख रहे हैं, जस्ट ये सीटाज है, ठीक है। तो देन ये हो गया हमारा लेबियम। देन उसके बाद हम आ जाते हैं टाइप्स ऑफ, अ, क्या है, जिस तरीके से वो क्या है सकिंग टाइप माउथ या फिर क्या है, अ, क्या कहते हैं च्यूइंग टाइप माउथ, तो इसके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे सकिंग टाइप माउथ, तो यानी आपका मॉथ हो गया या फिर बटरफ्लाई हो गया। नहीं, अ, मैंने उसकी तो बात बता दी ना, क्या नाम है, अ, क्या नाम है, च्यूइंग टाइप माउथ जो है मैंने बता दिया कि किस तरीके से च्यूइंग टाइप होती है, बाइट करके या च्यूइंग करके खाते हैं। ये जस्ट इस टाइप का माउथ जो होता है ये, देन वो क्या है च्यूइंग एंड बाइटिंग तरीके से वो लोग खाते हैं। देन बात करें हम बटरफ्लाई और माउथ की, तो माउथ जो है ये माउथ की, तो ये जो माउथ है, माउथ पार्ट जो इसका एडेप्टेड होता है जस्ट सकिंग नेक्टर, यानी फ्लावर्स में जो नेक्टर्स प्रेजेंट होते हैं, है ना, पराग प्रेजेंट होते हैं, देन उससे क्या है वो, अ, क्या है जस्ट सक करके अपना जो है न्यूट्रिशन कैरी करते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, यहाँ पे दो ग्लिया होता है इनके पास, एंड उसके बाद लॉन्ग ट्यूब प्रोबोसिस होता है जो कि सकिंग फूड के काम आता है। यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको ये स्ट्रक्चर। तो ये देख रहे होगे आप, ये लॉन्ग ग्लिया है, है ना, ये लॉन्ग ग्लिया है, इसको ही हम प्रोबोसिस भी कहते हैं, है ना, प्रोबोसिस, जो कि आपका क्या है ये सकिंग स्ट्रक्चर है और किसी भी फूड मेटल को सक करने में काम आता है। प्रोबोसिस जो है कॉइल्ड होता है, देख रहे होगे आप, बिल्कुल जलेबी की तरह कॉइल्ड है ये, एंड ये क्या है फीडिंग में यूज नहीं होता। जस्ट अगर कोई भी लिक्विड या सब्सटेंस सक करना है देन ये अपना प्रोबोसिस खोले ग्लिया के थ्रू, देन वो सक कर लेगा अपना फूड, ठीक है। बीज में भी आपका ये ग्लिया प्रेजेंट होता है, लेबियल पल्प होता है, एंड क्या है जो ट्यूब होता है उसके ल-, अ, क्या है बहुत ही लॉन्ग होता है जो कि फ्यूज हो जाता है ग्लोजिया से जाके। देन लैब्रम जो है एक तरीके से, अ, लैब्रम और मैंडिबल, बाकी जो स्ट्रक्चर होते हैं ना, बात करूँ तो सभी एक ही जैसे होते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे लेबियल पल्प्स देख रहे होंगे, ये, ये जस्ट सिमिलर ही लगेगा। देन उसके बाद एंटीना भी आपको सिमिलर ही टाइप लगेगा, ज्यादा डिफरेंस नहीं ल-, लगेगा। मान लीजिए कि वैसा कंडीशन हो जाए कि क्या है कि इन जो इंसेक्ट्स हैं इनको चबाना पड़ जाए, ठीक है, तो देन ये क्या है, ये इनके पास मैंडिबल होते हैं, ठीक है, मैंडिबल होते हैं जो कि च्यूइंग कंडीशन को जस्ट वो रिटेन कर पाते हैं। देन बात करें अगर उनको पोलन क्या कहते हैं पोलन वैक्स को हैंडल करना हो तो देन वो भी उसी से कर पाते हैं, ठीक है। पोलन वैक्स जस्ट आपके बीज क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं, ठीक है। देन यहाँ पे आप देखिए ये मैक्सिला हो गया, ठीक है, ये मैंडिबल हो गया, ये मैक्सिला हो गया, ये लेबल पल्प हो गया, ये ग्लोजिया देख रहे होंगे आप, एंड देन ये लेबलम हो गया, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर है माउथ पार्ट ऑफ ये वाला जो है बटरफ्लाई का था, देन ये वाला आपका हनी बी का था, थोड़ा सा डिफरेंट होता है। Then piercing mouth part are found in insect as a plant bug, aphid and suck plant juice as well as blood sucking insect like mosquitoes. जो भी आपके जो क्या कहते हैं जो एक तरीके से सकिंग माउथ अपने पास रखते हैं तो वो आपके कौन से हो गए, मेजरली आपके क्या है बग्स हो गए, एफिड्स हो गए, जो क्या है कीड़े लग जाते हैं आपके पौधे वगैरह में, एफिड हो गए, है ना। ये जस्ट क्या करते हैं पौधों के जो जूस है उसको सक करने लग जाते हैं, ठीक है, पत्तियों पे जो जूस वगैरह होता है जस्ट सक कर लेते हैं, ठीक है, जिससे कि आपका पौधा वगैरह जो है मर जाता है। ये बग्स और एफिड्स के कारण होता है। देन कुछ ऐसे होते हैं जो कि ब्लड सकिंग इंसेक्ट होते हैं, जैसे कि मॉस्किटो की बात करें, जस्ट अगर ये हमारे शरीर पे बैठ जाए तो देन ये क्या हमारे ब्लड को सक करना स्टार्ट कर देता है अपने लंबे लंबे ग्लिया से, ठीक है। तो मॉस्किटो तो हर किसी ने देखा ही होगा। देन जो इंसेक्ट्स की बात करें उसके माउथ पार्ट की, तो जो इलोंगेटेड पार्ट होता है ना उसका, है ना, फॉर्म ए लॉन्ग बीक, एक just a beak like structure, चोंच कहेंगे ना, तो जस्ट उसका चोंच लाइक स्ट्रक्चर होता है, बीक लाइक स्ट्रक्चर होता है ना, डिफरेंट वेज अलग अलग तरीके से हो सकता है, जैसा उनका क्या है डिमांड होता है वैसे ही उनका क्या है इस तरीके से ग्लिया होता है, ठीक है। अ, जैसे कि मच्छरों में क्या होता है काफी लंबे लंबे ग्लिया होते हैं, है ना, बटरफ्लाई में, सॉरी बटरफ्लाई में काफी लंबे ग्लिया होते हैं, क्योंकि उनका जो फूल के अंदर जो वो डालते हैं जस्ट वो कलेक्ट करना होता है उनको नेक्टर, तो देन उनका क्या है इस तरीके का लंबा सा ग्लिया चाहिए होता है। मच्छरों का थोड़ा छोटा होता है और हनी बी का भी काफी लंबा होता है, ठीक है। देन इसके बाद हम बात करें जो बग्स होते हैं उसके मैंडिबल और मैक्सिला जो है बिल्कुल अपोजिट स्टाइलेट्स में होते हैं। देन बात करें ये क्या है लेबियम, है ना, जो फॉर्म करता है ग्रुप कवरिंग, है ना, और पेयर्ड स्टाइलेट्स जो है वो सेपरेट करता है सलेवरी एंड फूड कैनाल्स को, ठीक है। पेयर्ड स्टाइलेट्स क्या करता है, सेपरेट करता है सलेवरी एंड फूड कैनाल को। ऐसा नहीं है कि दोनों में मर्ज कर दिया गया है, सलाइवा अलग जगह से निकलता है, फूड कैनाल अलग है, जिसका क्या है रोल जब उसको ईट करना होता है देन वो फूड कैनाल के थ्रू अंदर जाता है। देन मॉस्किटो की बात करें तो लैब्रम एंड लेबियम जो है एक तरीके से फूड कैनाल फॉर्म करता है, याद रखिएगा labrum and labium, upper lip और लोअर लिप क्या है जस्ट वो फूड कैनाल फॉर्म करते हैं वहां पे। एंड सलाइवरी कैनाल जो है आपका हाइपोफ्राइनेक्स पे मौजूद होता है। मैंने बताया था ग्लैंड जो होता है सलाइवरी ग्लैंड वो आपका हाइपोफ्राइनेक्स में ही मौजूद होता है, ठीक है। देन इतना जानने के बाद यहाँ पे और भी कुछ स्ट्रक्चर है क्या, अरे मच्छर है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मच्छर को देख सकते हैं, माउथ पार्ट कैसा होता है, कभी नहीं देखा होगा इस तरीके से।
तो ये देखिए क्या है, ये मच्छर का माउथ पार्ट है, यहाँ पे देख सकते हैं ये इसका सिरा है, हेड है ये। देन इसके बाद यहाँ पे इसका काफी बड़ा कंपाउंड आई है, देख रहे हैं इसमें कितने सारे आपके ओमेटियम है, ओमेटिडियम है सॉरी। तो देन ये बहुत सारे छोटे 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 आईज है मिलके एक कंपाउंड आई बनाते हैं। देन उसके बाद हम एंटीना देख सकते हैं, एंटीना इसका नीचे की तरफ होता है इस तरीके से, है ना, काफी इसमें सीटास वगैरह लगे होते हैं, सीटा। देन उसके बाद मैक्सिलरी पल्प है, ये देख रहे होंगे आप, ये मैक्सिलरी पल्प है, है ना, जस्ट वो सेंस करने के लिए यूज करते हैं। देन लैब्रम एपिफाइनेक्स इसका इधर की साइड है। देन ये देख रहे होंगे, है ना, इधर से अलग से भी दिखा रखा है क्योंकि ये जो धागे धागे से स्ट्रक्चर है इसके जस्ट पीछे छिप जाता है। देन फूड चैनल भी इसी के अंदर है। देन मैंडिबल्स की बात करें तो ये मैंडिबल्स दिख रहे होंगे आपको, ये ग्लिया भी आपको क्या है यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। देन हाइपरफाइनेक्स यहाँ पे है, सलाइवरी ग्रुप यहाँ पे है क्योंकि यहाँ पे सलाइवा रिलीज करते हैं। लेबियम आप देख सकते हैं, ये रहा लेबियम, इसका जो लेबियम होता है काफी लंबा होता है और ये लेबला भी आप देख सकते हैं काफी लंबा होता है ना। तो कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है मॉस्किटो के माउथ पार्ट का। देन बात करें बाइटिंग फ्लाइज जो होती हैं उनके पास शार्प मैंडिबल होते हैं, है ना, जस्ट वो क्या है एक तरीके से घाव तक बना देते हैं। अगर मान लो कि अगर वो बाइटिंग फ्लाइज अगर काट ले तो जस्ट वो घाव सा भी बना देते हैं। देन क्या है, ब्लड क्या है कमिंग आउट यानी बाहर आने लगता है, और स्पॉन्ज लाइक लेबियम जो होता है उनके पास प्रेजेंट, है ना, जो कैरी करके रखता है अपने माउथ पे, है ना, और उसके ऊपर जो ट्यूब फॉर्म होता है हाइपोफ्राइनेक्स, तो वो जो कि क्या होता है पार्ट होता है लैब्रम का। लैब्रम को हम एपिफ्राइनेक्स कहते हैं, है ना, एपिफ्राइनेक्स भी हम लैब्रम को कहते हैं। हाउस फ्लाइज में आपका ये चीज जो है देखा जाता है। देन स्पॉन्ज लाइक लेबियम जो है वो सर्व करता है काफी सारे पर्पसेस में। मैंडिबल्स जो हो गया इसमें काफी रिड्यूस देखने को मिलेगा हाउस फ्लाइज में। Closely associated with the sucking type mouth, क्योंकि जब क्या होता है सकिंग टाइप आपका माउथ होता है तो मैंडिबल्स का कोई ज्यादा बड़ा रोल नहीं होता है, क्योंकि चबाना हो, चबाने के लिए मैंडिबल्स की जरूरत होती है ना, है ना, जस्ट कटिंग करने के लिए, ग्राइंड करने के लिए। तो देन ये क्या है, ये सारे सकर क्या है, आ, सकर एनिमल्स हैं, इनको क्या है जस्ट वो सक करना होता है, तो देन क्या है इनको मैंडिबल्स की ज्यादा जरूरत नहीं होती, तो ये यहाँ पे रिड्यूस होता है ये। देन उसके बाद यहाँ पे क्या है सलाइवरी पंप जो है वो इंजेक्ट करता है एंड देन सलाइवा भी उसमें प्रेजेंट होता है। समझ गए होंगे, लिक्विड फूड को अपना ले लेता है। देन उसके बाद हम बात कर लें एलिमेंट्री कैनाल की, तो एलिमेंट्री कैनाल जो है आपका थ्री रीजन में बांटा जाता है। पहला है फोरगट, मिडगट एंड हिंडगट, इसके बारे में भी मैं बता रखा हूँ, ठीक है। तो देन उसके बाद यहाँ पे जो फोरगट और हिंडगट है वो लाइंड होता है क्यूटिकल लेयर से, ठीक है। अब मिडगट जो है इसमें पैट्रिटॉफ सॉरी पेरिटॉर्फिक मेम्ब्रेन होता है, ठीक है, मिडगट में। देन उसके बाद फोरगट कंसिस्ट करता है pharynx, oesophagus, crop and proventriculus and gizzard उसके पास होता है। इसको मैं दिखाऊंगा पिक्चर के माध्यम से। देन उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा है, मैनी बहुत सारे इंसेक्ट्स है, उनके पास क्या है, पेयर ऑफ सलाइवरी ग्लैंड होता है, सलाइवरी ग्लैंड होता है, देन डाइजेस्टिव ग्लैंड भी उनके पास पेयर में होता है। देन मिड गट की बात कर ले तो उसको वेंट्रिकुलस भी कहते हैं और मेसेंट्रॉन भी हम कभी-कभी कह देते हैं। याद रखना मिड गट कहो, वेंट्रिकुलस कहो या मेसेंट्रॉन कहो, एक ही बात है। ये जस्ट अ ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है मेन साइट में, यहाँ से एंजाइम सेक्रेट होता है डाइजेशन के लिए, है ना। एंड जब फॉरगट और मिडगट होता है, फॉरगट जस्ट पहला वाला पार्ट, मिड वाला यानी बीच, बीच वाला पार्ट, तो ये जो जंक्शन हो गया यहाँ पे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन प्रेजेंट होते हैं जिसको हम क्या कहते हैं, गैस्ट्रिक सीका कहते हैं, ठीक है। गैस्ट्रिक सीका और हेप्टिक सीका कहते हैं। जस्ट ये भी क्या है, हमारे डाइजेस्टिव, अ, एंजाइम्स को सेक्रेट करने में हेल्प करते हैं। देन उसके बाद हम बात करें, अ, जो हिंडगट है यहाँ पे थ्री रीजन को क्या है शो करता है, ठीक है। थ्री रीजन यानी ये कैसा हो रहा है, ये एक सेकेंड थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत हो रहा है। तो ये थ्री रीजन आपके कौन-कौन से हैं, तो यहाँ पे मैं बता दूं, देखिए यहाँ पे थ्री रीजन, अ, चल हाँ, इलम, कॉलन, रेक्टम, ठीक है। ये वाला आप देखिए पूरा यहाँ पे स्ट्रक्चर देखिए, ये जस्ट है पूरा एलिमेंट्री कैनाल है, यहाँ से ही स्टार्ट होता है, ये ऑसोफेगस से स्टार्ट होता है, देन यहाँ पे आपके गिजार्ड्स है, देन उसके बाद ये यहाँ पे आता है, एंड देन हिंडगट और, अ, फॉरगट, मिडगट और मिडगट और हिंडगट के बीच में जो ज्वाइन होता है, यहाँ पे आपके मेल्फिजियन ट्यूब्यूल्स भी होते हैं जो एक्सक्रेटरी ऑर्गन्स होते हैं इसके। तो देन देखिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं हम सलाइवरी ग्लैंड, ये देख रहे होंगे आप यहाँ पे जो हाइपोफ्राइनेक्स होता है इनके प्रेजेंट, हाइपोफ्राइनेक्स में आपका क्या है सलाइवरी ग्लैंड होता है, जस्ट वो सलाइवा को सेक्रेट करने के लिए यूज करते हैं। देन सलाइवरी रिसेप्टिकल्स है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे सलाइवरी रिसेप्टिकल्स है। देन ऑसोफेगस आप देख सकते हैं, इसके थ्रू यहाँ पे ब्लड हो गया या नेक्टर हो गया, इसके थ्रू जाता है। देन इसको हम इस रीजन को, इसके लेयर को क्रॉप भी कहते हैं। देन ये जो गिजार्ड है, अ, ठीक है, जो कि आपके वैसे इंसेक्ट हो गए जो कि क्या है चबाते वगैरह हो, तो देन क्या है कि यहाँ पे गिजार्ड में आपका क्या है जस्ट, अ, ग्राइंड होता है, जस्ट मेटल वगैरह ग्राइंड वगैरह होता है। देन हैप्टिक सिका आप यहाँ पे देख सकते हैं, जस्ट, अ, ये, अ, डाइजेस्टिव एंजाइम वगैरह रिलीज करता है। मेसेंट्रॉन की बात करें तो मेसेंट्रॉन हम किसे कहते हैं, जस्ट इसे हम, अ, मिड गट को हम मेसेंट्रॉन कहते हैं। देन मेल्फिजियन ट्यूब्यूल देख सकते हैं, मेल्फिजियन ट्यूब्यूल जस्ट मिड गट और हिंड गट के जस्ट जंक्शन पॉइंट पे होता है, जहाँ पे मिड गट और हिंड गट जुड़ा हुआ होता है। तो देन ये क्या करता है, यहाँ पे मेल्फिजियन ट्यूब्यूल पूरे बॉडी से जो भी आपका टॉक्सिक सब्सटेंस होता है, यूरिया होता है ना, यूरिक एसिड, उसे लाके ये, अ, एलिमेंट्री कैनाल में डाल देता है। देन एलिमेंट्री कैनाल के थ्रू ये ईलम, कॉलन और रेक्टम के थ्रू ये क्या है बाहर आ जाता है। यहाँ पे एनल सर्काई या सर्कस भी देख सकते हैं, ठीक है, ये सर्कस ये रहा, दो है ये एल, एल, एनल सर्कस, ठीक है। तो इसको हम जस्ट ये सेंसरी पार्ट होता है, ये जस्ट स्टाइल है, ये पीछे देख सकते हैं दो टू स्टाइलेट्स होते हैं ना, यहाँ पे वन और टू स्टाइलेट्स आपने देख लिया। देन यहाँ पे एक न्यूरॉन भी है, ठीक है, यहाँ पे ब्रेन होता है, देन यहाँ पे काफी गैंग्लियाज होते हैं, तो काफी स्ट्रक्चर, ये सर्कुलेटरी सिस्टम देख सकते हैं कॉकरोच का, ठीक है। ये चैम्बर ऑफ हार्ट्स, यहाँ पे क्या है, नाइन चैम्बर होते हैं शायद, हाँ नाइन चैम्बर होते हैं हार्ट में। एंड देन एक यहाँ पे एक बड़ा सा एरोटा होता है जिसे हम एंटीरियर एरोटा कहते हैं। देन यहाँ पे मसल्स देख सकते हैं, जस्ट ये ब्लड को पंप कराने में, अ, हेल्प करता है। तो यहाँ पे ये एलरी मसल्स भी कहते हैं इसे, ये देखिए ट्रायंगुलर शेप में जो है, ठीक है। देन उसके बाद हम जो छूट गया था उसको पहले कंप्लीट कर लें, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बात कर रहा था जो हिंड गट है उस वहाँ पे थ्री डिवीजन होता है, मैंने बता दिया। हिंड गट के बाद ही आपका थ्री डिवीजन हो जाता है, इलियम, कॉलन और रेक्टम में। रेक्टम जस्ट एंडिंग पॉइंट हो गया। देन बात करें बॉडी कैविटी के इंसेक्ट्स की, तो उसमें क्या होता है, ब्लड फील्ड होता है, है ना। बॉडी कैविटी के अंदर ब्लड फील्ड होता है बिल्कुल, क्योंकि ये कैसा होता है, इसमें कौन सा, आ, क्या कहते हैं आपका ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। क्या होता है गाइस, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, सर्कुलेटरी सिस्टम यानी इसमें क्या है, जो ब्लड है ट्यूब से फ्लो नहीं करता, इसलिए यहाँ पे जो ब्लड होता है ना इसके अंदर क्या है, कैविटी के अंदर जो प्रेजेंट होता है इसको हम होमोसील भी कहते हैं। देन उसके बाद क्या है, हाइमोसील, हाइमोसील, हाँ हाइमोसील ज्यादा बेटर है। देन स्ट्रक्चर जो है इसको हम, इसके स्ट्रक्चर को हम फैट बॉडी भी कहते हैं, जो कि प्रेजेंट होता है होमोसील के अंदर, हाइमोसील के अंदर। देन फैट बॉडी जो है साइट होता है storage of storage in insect, ठीक है, compare, comparable to liver of vertebrates in its functioning, ठीक है। जैसे कि हमारे वर्टिब्रेट्स में क्या होता है, लीवर जैसे फंक्शन करता है, जस्ट इनमें क्या है, fat body just site of क्या है, इंसेक्ट के अंदर होता है, जहाँ पे फैट वगैरह जो हो गया वो डाइजेस्ट वगैरह होता है, ठीक है। देन बात करें सर्कुलेटरी सिस्टम की, तो यहाँ पे ट्यूबुलर हार्ट होता है, मैंने बताया क्या है कि हार्ट क्या होता है, जस्ट ट्यूब्यूल फॉर्म में होता है, जस्ट वो इस तरीके से नहीं हमारे ह्यूमन हार्ट की तरह या वर्टिब्रेट हार्ट की तरह होता है, जस्ट वो ट्यूब के फॉर्म में होता है, इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है, ठीक है, इस तरीके से होता है। ये जस्ट ट्यूब के फॉर्म में है ना, तो जस्ट ये क्या होता है, एक तरीके से ये दबता है तो देन ऊपर ब्लड आता है, देन इसके बाद ये दबता है तो ये ऊपर आता है, ऐसे ऐसे करते करते ये क्या है, ये ऊपर की तरफ फ्लो करता है ब्लड। देन उसके बाद हम बात करें इसमें जो मसल होता है, नहीं हार्ट डेट इनक्लोज्ड इन, हाँ ये जो हार्ट होता है ट्यूबुलर हार्ट, ये किससे द्वारा इनक्लोज्ड होता है, ये पेरिकार्डियम इनके ऊपर होता है, ठीक है। देन ट्यूबुलर हार्ट की बात करें, एक्सटेंड होता है फर्स्ट नाइन एब्डोमिनल सेगमेंट में, पहले जो नाइन सेगमेंट है एब्डोमिनल के, वहां पे ये क्या है, वहां तक एक्सटेंड होता है। देन एंटीरियरली हार्ट की बात करें तो यहाँ पे आपके क्या है, अरोटा तक कंटिन्यू होता है, अभी मैंने जैसे दिखाया था आपको। देन जो ब्लड है वो वैरायटी ऑफ होमोसाइट्स, हाइमोसाइट्स क्या है, कैरी करके रखता है, ठीक है। एंड जो जो गैस का जो एक्सचेंज है काफी लिटिल होता है, यानी ना के बराबर ही समझिए, है ना, क्योंकि उसके अंदर पहले से ही ट्रैकियल सिस्टम होता है। यहाँ पे लिखा भी है गैसियल एक्सचेंज क्या होता है, जो कि किसके द्वारा होता है, वेल डेवलप्ड ट्रैकियल सिस्टम के थ्रू होता है। यहाँ पे एट एंड टेन, एट से लेके टेन पेयर ऑफ स्पाइरिकल्स मिल जाएंगे। स्पाइरिकल्स जस्ट ऑस्टियम होते हैं, एक तरीके से, एक तरीके से छेद होते हैं, पोर्स होते हैं, ठीक है। वो जनरली लोकेटेड कहाँ होते हैं, तो लेटरल सरफेस में, यानी लेफ्ट एंड राइट साइड में जो उनका प्लूरल मेम्ब्रेन होता है, है ना, प्लूरल टर्गम एंड, अ, स्टर्नम था, उसके साइड साइड क्या था, प्लूरल मेम्ब्रेन था। इस तरीके से अगर मैं बताऊं, टर्गम, ये क्या है, स्टर्नम, और यहाँ पे आपका प्लूरल, प्लूरल मेम्ब्रेन होता है, ठीक है। तो जस्ट यहीं पे आपका क्या है, अ, क्या कहते हैं, इसी जगह पे, इसी रीजन पे आपका क्या है, स्पाइरिकल्स प्रेजेंट होता है। तो देन स्पाइरिकल जो है लीड करता है ट्रैकिया को, है ना, जो कि बाद में आगे चल के और भी ब्रांच्ड में ब्रांच्ड हो जाता है, जो कि एंड में आपका ट्यूब्यूल जो है ट्रैक्यूल्स में बढ़ जाता है। यही जो ट्रैकल सिस्टम है वो ट्रैक्यूल्स में बढ़ जाता है, इसके बारे में मैंने बताया था। एक्सचेंज ऑफ गैसेस जो है वो डिफ्यूजन के थ्रू होता है, है ना। जब वो ट्रैकियल से क्या है गैस चला जाता है अंदर, देन उसके बाद जब सेल तक पहुंचता है तो वहां पे कुछ फ्लूइड होता है, ठीक है। अब फ्लूइड के ही थ्रू वो डिफ्यूजन करके वो सेल्स के अंदर क्या है ऑक्सीजन का एक्सचेंज हो पाता है। देन यहाँ पे एक्वेटिक इंसेक्ट्स की बात करें तो वो यूटिलाइज करता है किसे, डिसॉल्व ऑक्सीजन को। तो देन उसको, उसके पास एक खास स्ट्रक्चर होता है जिसे हम क्या कहते हैं, गिल्स कहते हैं। जैसे कि लार्वा ऑफ ड्रैगन फ्लाइज हो गया, मे फ्लाइज हो गया, इन सब में आपका क्या है, आपके गिल्स प्रेजेंट हो सकते हैं। देन एक्वेटिक इंसेक्ट्स की बात करें वो डिपेंड होते हैं एटमॉस्फेरिक एयर पे, ठीक है, अपने ऑक्सीजन नीड्स के लिए। देन उसके बाद हम आ जाते हैं नीचे, और तो यहाँ पे लिखा है trap air to form a bubbles. क्या है, एयर को ट्रैप करने के लिए क्या है, जस्ट वो बबल फॉर्म करते हैं, है ना, against the body special unwetted. देखो क्या होता है कि उनके बॉडी पे क्या होता है, अनवेटेड हाइड्रोफ्यूज हेयर्स होते हैं, ठीक है। वो हेयर्स जो ऐसे होते हैं जो कि क्या है उसमें ऑक्सीजन क्या है एक तरीके से ट्रैप कर लेते हैं, जस्ट ट्रैप कर लेते हैं ना, जस्ट, और एक तरीके से बबल सा बन जाता है, है ना, उस एयर पे बबल सा बन जाता है। तो उस बबल के अंदर ही क्या होता है, आपका गैस होता है। तो देन उसी से वो क्या है अपने, अ, ट्रैप एयर के ही थ्रू वो क्या है, अ, ऑक्सीजन को कैरी करते हैं। देन उसके बाद हम और नीचे आ जाते हैं। तो ये just a visceral of cockroach था जो कि मैंने दिखा दिया आपको। याद रखिएगा ईलम, कॉलोन, रेक्टम, आप चाहो तो पूरे रीजन को भी याद रख सकते हो, क्योंकि अगर पिक्चर बनाने आ गया तो सर्कुलेटरी सिस्टम या फिर आपका, अ, क्या कहते हैं ट्रैकियल सिस्टम, है ना, ये जरूर आ सकता है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको कॉकरोच का स्ट्रक्चर बनाने आ सकता है, या तो सर्कुलेटरी आ जाए, सर्कुलेटरी तो बहुत आसान है, आप बना दोगे, है ना। देन आपका जो अगर विसरा सिस्टम ऑफ आ गया ना, विसरा और ये क्या कहते हैं ऑफ कॉकरोच, तो देन थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, लेकिन आप चाहो तो बना दोगे बढ़िया से। देन यहाँ पे आप देखिए नीचे, ये जस्ट आपका ट्रैकियल सिस्टम है कॉकरोच का, इसको भी मैं आपको अच्छे से बता देता हूँ। तो देखिए क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम देखें यहाँ पे, ये आपका, आ, क्या है, ये कॉलोन नहीं, क्या था, स्टोलोन, हाँ ये वाला रीजन आपका स्टोलन हो गया, हेड से ज्वाइंटेड एरिया है, ठीक है, प्रोस्टोलन कहते हैं इसे।
या प्रोथोरेक्स भी कह सकते हैं। यहाँ पे आपका ट्रैकियल विंग देख सकते हैं, यहाँ पे यह क्या है, ट्रैकिया टू विंग्स। हाँ, तो देन यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पे ट्यूब है, है ना, ये ट्यूब है, जस्ट यहाँ से एयर डायरेक्ट जाता है, डायरेक्ट एयर जाता है अंदर। देन यहाँ पे थोरेसिस रीजन में आपके प्रेजेंट होते हैं स्पाइरेकल्स, देख रहे होगे छोटे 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 क्या है, छेद होते हैं, ठीक है। यहाँ पे शायद मे बी आपके थोरेक्स रीजन में टू होते हैं, आ, क्या कहते हैं स्पाइरेकल्स, एंड देन यहाँ पे आपके नाइन शायद होते हैं। हाँ, तो देन यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट एब्डोमिनल स्पाइरेकल देख रहे होंगे आप, यहाँ पे पहला जो एब्डोमिनल स्पाइरेकल है ये रहा आपका। देन उसके बाद lateral longitudinal tracheal trunk ventral, यहाँ पे देख रहे हो लेटरल, ये जो पार्ट है ये लेटरल पार्ट कहलाता है। देन लॉन्गिट्यूडनल ट्रैकियल ट्रंक देख सकते हो यहाँ पे। देन उसके बाद ट्रैक वेंट्रल लॉन्गिट्यूडनल ट्रैकियल ट्रंक देख सकते हो। देन यहाँ पे ट्रांसवर्स क्या है, कमनस्योर एट्थ एब्डोमिनल स्पाइरेकल। देन देखिए क्या है कि जस्ट अगर मैं बात करूँ यहाँ पे इसको और ज्यादा जूम किया जाए तो देन आपका ट्रैकिया कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। तो जस्ट ये आपका क्या है, ट्रैकिया है ये, ठीक है, ये ट्रैकिया, इस ट्रैकिया में आपका क्या है, ये स्पाइरेकल्स प्रेजेंट है। स्पाइरेकल्स जस्ट अ पोर होता है जो कि ऑक्सीजन को यहाँ से कैरी करता है। देन ये जस्ट ट्रैकिया में जब पहुंचता है तो ट्रैकिया आपका क्या है, फर्दर ट्रैक्यूल्स में डिवाइड हो जाता है। इसमें ब्रांचिंग देखने को मिलेगी, ये फर्दर क्या है, ट्रैक्यूल्स में डिवाइड हो जाता है, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे क्या है, यहाँ पे फ्लूइड होता है। क्या होता है गाइस, फ्लूइड होता है यहाँ पे। जस्ट इसमें से क्या होता है आपका, ये डिफ्यूजन प्रोसेस के थ्रू ये आपका ऑक्सीजन डिफ्यूज हो जाता है। देन डिफ्यूज होके ये मसल्स के अंदर, सेल्स के अंदर क्या है, ट्रांसफर हो जाता है। तो कुछ इस प्रोसेस के थ्रू आपका जो ट्रैकियल सिस्टम है उसके थ्रू आपका ऑक्सीजन क्या है, एक्सचेंज होता है। देन मोस्ट ऑफ इंसेक्ट जो है आपके, उनके पास क्या है, मेल्फेजियन ट्यूब्यूल होते हैं। क्या एक्सक्रीटरी ऑर्गन की बात करें तो मेल्फेजियन ट्यूब्यूल्स के ही थ्रू होता है। मेल्फेजियन ट्यूब्यूल्स जो होते हैं वो अटैच होते हैं कहाँ पे, तो मैंने बताया था जंक्शन ऑफ मिडगट और हिंडगट पे, है ना। Distal end is freely in the haemocoel. और जो उसके जो डिस्टल एंड होते हैं, यानी अगर मैं बात करूं, अगर ये इस तरीके से मैं बनाऊं, ये आपका हिंडगट हो गया और ये आपका सॉरी मिडगट हो गया, ये हिंडगट हो गया। और यहाँ पे क्या होता है, मेल्फेजियन ट्यूब्यूल्स होते हैं इस तरीके, ठीक है, इस तरीके से थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। तो इसका जो डिस्टल एंड होता है, ये डिस्टल एंड की बात करें, डिस्टल एंड, ठीक है, ये वाला जो रीजन क्या मैंने बताया, ये आपका मिडगट हो गया और ये आपका हिंड हो गया, ठीक है। तो देन ये जो मैं बात कर रहा था डिस्टल एंड की, तो ये जस्ट डिस्टल एंड आपका होमो हाइमोसील में आपका प्रेजेंट होता है। किसमें होता है, हाइमोसील के अंदर होता है, ठीक है। यानी जो भी इसके ब्लड के अंदर जो भी टॉक्सिक सब्सटेंस है, यूरिन यूरेनियम कह रहा हूँ, यूरिक एसिड है, तो वो सारे आपके क्या है, इसी डिस्टल एंड से कलेक्ट होके देन ये वापस से ये हिंड गट में आ जाते हैं। हिंड गट के थ्रू यहाँ एनस के थ्रू बाहर निकल आते हैं। यहाँ पे लिखा है ट्यूब्यूल का जो नंबर है आपका 200 से लेकर 250 हो सकता है। यानी जो ये मेल्फिजन ट्यूब्यूल्स है ये दो से लेके ढाई सौ तक आपको इंसेक्ट्स में मिल जाएँगे। देन इंसेक्ट जो है टिपिकली आपके आर्थ्रोपोडल नर्वस सिस्टम पाया जाता है। बात करें ब्रेन की तो उसमें सब ऑसोफेगल गैंगेलिया प्रेजेंट होता है, यानी जो ऑसोफेगस है जस्ट ऑसोफेगस के नीचे से ही आपका क्या है, आपका गैंगेलिया बात करूँ या नर्व की बात करूँ वो जा रहा होता है। गैंगेलिया जस्ट नर्व सेल होता है, या मैं बोलूँ न्यूरॉन सेल होता है, या मैं कहूँ सेंसरी सेल्स होते हैं, ठीक है, बहुत सारे नाम ले लिए। तो ये क्या करते हैं, जस्ट वो सिग्नल का ट्रांसफर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, डबल वेंट्रल नर्व कोड, इसमें भी क्या होता है आपका डबल वेंट्रल नर्व कोड होता है। देन उसके बाद जो सेगमेंटल गैंग्लिया इसमें प्रेजेंट होता है, एंड जो आपका ये कंपोनेंट है इसको हम नर्वस सिस्टम कहते हैं। यहाँ पे दिखाऊं मैं आपको तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए जस्ट ये वाला जो रीजन है, जस्ट ये ऑसोफेगस के जस्ट नीचे होता है। यहाँ पे गैंग्लियास प्रेजेंट है काफी सारे, है ना, और यहाँ पे डबल कोड नर्वस स्ट्रक्चर यहाँ पे देख रहे होगे, दो दो आपके क्या है जस्ट ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जा रहे हैं, है ना। तो देन इसको हम क्या कहते हैं, डबल कोड स्ट्रक्चर भी कहते हैं, न्यूरॉन स्ट्रक्चर भी कहते हैं। तो देन उसके बाद यहाँ पे और क्या है, <clears throat> और नीचे आओ भाई, हाँ हाँ, तो देखिए क्या है, कुछ इंसेक्ट जो होते हैं उसमें जो गैंगेलिया होते हैं वो फ्यूज हो जाते हैं एक कॉमन प्लेस में, है ना, एब्डोमेन में जाके, एब्डोमेन में एक कॉमन प्लेस में जाके फ्यूज हो जाते हैं कुछ इंसेक्ट्स में। देन यहाँ पे एक और चीज है, कॉर्पोरा कार्डिका एंड कॉर्पोरा एलेटा। ये क्या होते हैं, ये लोकेटेड होते हैं वेंट्रल टू द ब्रेन, यानी वेंट्रल रीजन में जस्ट uh, नीचे वाली जो साइड होती है uh, किसी भी इंसेक्ट की, वहाँ पे वो प्रेजेंट होते हैं ब्रेन के जस्ट वेंट्रल पार्ट में। तो ये क्या होते हैं, ये जस्ट ग्लैंड होते हैं, कॉर्पोरा क्रेडी क्या है, कार्डियका एंड कॉर्पोरा एलेटा। ये जस्ट क्या होते हैं, यहाँ पे लिख दूं मैं, कॉर्पोरा कार्डियका एंड कॉर्पोरा कोरा एलेटा। ये क्या होते हैं, ग्लैंड होते हैं जो कि आपके क्या है, जब मेटामॉर्फोसिस इसके अंदर होता है तो ये जे एच रिलीज करते हैं। जे एच क्या होता है, तो जुवेनाइल, ठीक है, हार्मोन रिलीज करते हैं। देन उसके बाद देखिए क्या है, ये प्रो थोरेसिस ग्लैंड भी इसके अंदर प्रेजेंट होता है, यानी वैसा रीजन जहाँ पे मतलब प्रोथोरिक रीजन है ना, थोरेक्स रीजन, वहाँ पे जो ग्लैंड प्रेजेंट होता है, जस्ट ये एंडोक्राइन ग्लैंड होता है इंसेक्ट के अंदर जो रेगुलेट करता है किसको, ग्रोथ हो गया, मेटामॉर्फोसिस हो गया और रिप्रोडक्शन को भी रेगुलेट करने का काम करता है, ठीक है। जुवेनाइल हार्मोन मैंने बता दिया था, हमारे में भी बहुत सारे जुवेनाइल हार्मोन होते हैं। जब क्या होता है, जब पुबर्टी एज में जब बच्चे जा रहे होते हैं तो देन उसमें भी बहुत सारे हार्मोन्स का रिलीज होता है। तो देन बात करें हम कॉकरोच की, तो देन कॉकरोच जब एडल्ट होता है, बेबी से एडल्ट होता है, तो देन काफी सारे प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, मेटामॉर्फोसिस होता है उसमें, ठीक है। रिप्रोडक्शन में भी इसका क्या है, रिलीज होता है इस हार्मोन का, ठीक है। ये एंडोक्राइन ग्लैंड होता है, जस्ट ये सेल्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। देन उसके बाद हम बात करें आ, इंसेक्ट जो है आपका उसके पास आपको वेल डेवलप्ड आई मिलेगा, यानी कंपाउंड आई जो है एक तरीके से वेल डेवलप मिलेगा। अगर हम बात करें सेंसला टाइप्स की तो उसके आपको पूरे बॉडी में आपको सेंसला, सेंसला टाइप या सेंसर, आ, क्या कहना सेंसरी स्ट्रक्चर मिलेगा, ठीक है। लार्ज नंबर में पर्टिकुलर क्या है type forming peculiar organ discharging various function. Tympanic, ये टिम्पेनिक ऑर्गन है, ठीक है। टिम्पेनिक ऑर्गन क्या करता है, जस्ट ये हियरिंग ऑर्गन है, है ना। ये क्या है, हियरिंग ऑर्गन है, हियरिंग ऑर्गन। हाँ मैं ऊपर पहले बात कर रहा था कुछ। हाँ ये जो आपका क्या है, large number at particular places forming peculiar organ, मतलब आपको क्या है इसमें कई जगह पे आपको पिकुलर ऑर्गन, बहुत ही अजीबोगरीब ऑर्गन मिल जाएंगे जो कि बहुत सारे फंक्शंस को डिस्चार्ज करते हैं। देन उसके बाद हम आ गए थे टिम्पेनिक ऑर्गन में। टिम्पेनिक ऑर्गन आपका हियरिंग ऑर्गन होता है, जैसे कि आपका ग्रास हॉपर हो गया, सिकाडास हो गया, या फिर क्या क्रिकेट हो गया। जस्ट ये क्या करता है, हियर करने के लिए इनके पास ये टिम्पेनिक ऑर्गन प्रेजेंट होता है। प्रॉपर ईयर नहीं होता लेकिन टिम्पेनिक ऑर्गन होता है। फीमेल का जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है वहां पे आपको पेयर ऑफ ओवेरीज मिल जाएंगे, ठीक है। और ओवेरी जो आपका है, ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है, यानी अगर हम बात करें ओवेरी को, अ, के ट्यूब को, जहां से ओवेरी से जो ट्यूब अटैच्ड होता है उसको हम क्या कहेंगे, ओव्यूल, क्या है ये, ओवेरियोल्स कहेंगे, ठीक है, ओवेरियोल्स कहेंगे, ठीक है। जैसे कि हम ओविडक्ट भी कहते हैं उसे, है ना, पेयर ऑफ ओविडक्ट कहते हैं। और यूनाइट होके ये क्या है, कॉमन ओविडक्ट बना लेता है, यानी दो इस तरीके से, ये मान लीजिए कि ओवेरीज हैं, जस्ट ये इस टाइप के नहीं होते लेकिन मैं बता रहा हूँ, ठीक है। और ये दोनों ये क्या है, ओवेर ओवेरियोल्स है, ठीक है, ओवेरियोल्स, ये दोनों यूनाइट होके एक कॉमन ओविडक्ट बना लेते हैं, ठीक है, कॉमन ओविडक्ट, ठीक है। तो ये आपका कॉमन ओविडक्ट इस तरीके से बना लेते हैं। ये जो आपका कॉमन ओविडक्ट है ये कहाँ प्रेजेंट होता है, जस्ट ये वेंट्रली रीजन में प्रेजेंट होता है, seventh eighth and ninth segment में। देन उसके बाद आइए सर्मो, क्या कह रहा सर्मो कह रहा स्पर्मोथेसिया जो है ये सेमिनल रिसेप्टर जिसे कहते हैं हम, जहाँ पे स्पर्म स्टोरेज होता है ना, स्ट्रक्चर होता है एक तरीके का, जो कि एक तरीके से वेरियस एक्सेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड को दर्शाता है, ठीक है, प्रेजेंट होता है उसमें। देन जो मेल है आपका <clears throat> ये क्या है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम क्या है, कंसिस्ट करता है पेयर ऑफ टेस्टिस के साथ। देन इसके पास लेटरल डक्ट्स प्रेजेंट होते हैं, मीडियन डक्ट जो आपका ओपन होता है कहाँ पे, वेंट्रल पेनिस में, यानी जिसे हम एडोगस, एडेगस लोकेट कहते हैं, क्या कहते हैं, एडेगस कहते हैं। ये कहाँ लोकेट होता है, तो एट्थ सेगमेंट में लोकेट होता है। स्पर्म ट्रांसफर आपका डायरेक्ट हो सकता है, जो कि क्या है, may be direct as spermatophore, ठीक है, स्पर्मेटोफोर के थ्रू क्या है, स्पर्म ट्रांसफर हो सकता है, ठीक है।
एंड देन उसके बाद हम बात करें स्पर्मेटोफोर मैंने बता दिया था क्या होता है। देन डेवलपमेंट जो है इसमें ये किसके थ्रू होता है, मतलब अकर विदाउट मेटामॉर्फोसिस, डेवलप में अकर विदाउट मेटामॉर्फोसिस, मतलब बिना मेटामॉर्फोसिस के भी इसमें क्या है कुछ कुछ इंसेक्ट्स में डेवलपमेंट हो सकता है, लेकिन ज्यादातर हम बात करें उसमें क्या है मेटामॉर्फोसिस देखने को मिलता है। जैसे कि हम बात करें सिल्वर फिश में, ठीक है, जस्ट ये भी इंसेक्ट का टाइप ही है, एक्वेटिक है, तो इसमें मेटामॉर्फोसिस नहीं होता है, है ना। या फिर कहो इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस, कुछ बग्स में क्या है इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस देखने को मिलता है, यानी यंग वन जो है वो रिजेंबल जस्ट एडल्ट की तरह ही होता है लगभग, except the development of wings, यानी अगर उसमें क्या होता है कि सिर्फ और सिर्फ डेवलपमेंट हो जाता है विंग्स का, बाकी जो स्ट्रक्चर है बिल्कुल सिमिलर आपका क्या है पेरेंट की तरह दिखता है, ठीक है। अ, और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का भी हो गया, यहाँ पे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भी बाद में जाके डेवलप होता है। देन बात करें कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस की, तो वो ऑकर होता है आपका बटरफ्लाई हो गया, बिटल हो गया, हाउस फ्लाई हो गया, इन तीनों ऑर्गेनिज्म में आपका कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस देखने को, अ, मिलता है। देन ये जो इंसेक्ट है, ये देख रहे होगे, ये जो इंसेक्ट होते हैं इनके जो लार्वा होते हैं नॉट रिजेंबल द एडल्ट, ठीक है, जस्ट उनके लार्वा को हम एडल्ट नहीं रिजेंबल कर सकते, है ना। अ, देन उसमें क्या होता है फर्दर डेवलपमेंट होता है, नॉन फीडिंग क्वाइसेंट, अ, क्या है प्यूपा बन जाता है, यानी वैसा जो हो जिसमें क्या हो इनएक्टिव कंडीशन में आ जाए, है ना, यानी वो खाना वाना खाना छोड़ दे और एक तरीके से मेटामॉर्फोसिस में आ जाए और स्लोली स्लोली ऑक्सीजन ले, है ना। मेटामॉर्फोसिस आप जानते ही होंगे, मतलब ऑक्सीजन भी कैरी नहीं करते, तो देन वो प्यूपा बना लेते हैं ऊपर में, एंड देन वो क्या है, अ, जस्ट वो प्यूपा जब खुलता है देन वो क्या है एक एडल्ट फॉर्म कर लेते हैं, खुद को एडल्ट में बदल लेते हैं। इंसेक्ट जो है, नहीं एग्जाम्पल ऑफ इंसर्ट लिखा है, इंसेक्ट होना चाहिए था ना, insect are depicted in figure. तो यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स भी दे रखे हैं इंसेक्ट्स के, तो देन यहाँ पे थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे जैसे कि मैंने बताया था फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, यहाँ पे देख रहे होगे यहाँ पे क्या है स्पर्म थेकल ग्लैंड है, ठीक है, यहाँ पे स्पर्म थेकल ग्लैंड है, जस्ट वो स्पर्म बनाने में हेल्प करता होगा। देन उसके बाद यहाँ पे कॉमन ओविडक्ट देख सकते हैं, यहाँ पे इधर से एक ओविडक्ट आ रहा है, एक इधर से ओविडक्ट आ रहा है, ये दोनों आपके क्या है, ये जस्ट आपके क्या है, ओवेरीज है, ओवेरीज, ठीक है, ये आपके कॉमन ओविडक्ट हो गया। और ये मैंने ओव्यूल, ये क्या था, ओवेरियोल्स था। एंड गोनोफोर यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे एग्स वगैरह कलेक्ट करके रखते हैं। ये जेनेसियल चैम्बर हो गया, यहाँ से आपका क्या है जस्ट, अ, क्या कहते हैं स्पर्मेटोफोर आता है, ये एक्सेसरी ग्लैंड हो गया, ये सेमिनल हो गया। तो कुछ ये रहा आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर इंसेक्ट में। देन इसके बाद यहाँ पे स्पर्म डक्ट देख सकते हो, ये रहा आपका, अ, इसे टेस्टिस कहेंगे, ठीक है। ये क्या है, यहाँ स्पर्म डक्ट है, जस्ट ये यहाँ पे, अ, इधर आता है, एंड देन यहाँ पे भी आपको एक कॉमन डक्ट देखने को मिलेगा जो कि आपका इजेक्टोरी, इजेक्ट इजैकुलेटरी डक्ट कहलाता है, ठीक है। यहाँ से इजेक्ट हो जाता है स्पर्म, ठीक है। ये गोनोफोर हो गया। ये एक्सेसरी ग्लैंड आपका यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। तो ये क्या है, फीमेल और मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है इंसेक्ट्स के। देन उसके बाद हम कुछ इंसेक्ट्स के बारे में बात करते हैं। देखिए क्या है, यहाँ पे कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस वाले इंसेक्ट है, जैसे कि बीटल हो गया है ना, बीटल है, ये लेडी बर्ड तरह की तरह लग रहा है, हाँ लेडी बर्ड है ये, ठीक है। तो ये बीटल की श्रेणी में आता होगा ये। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये आपका एग हो गया। देन ये वाला जो है आपका, इसको हम क्या कहते हैं, ग्रब कहते हैं। क्या कहते हैं बी वाले को, इसे हम ग्रब कहते हैं, ठीक है। कई सारे फॉर्म में आता है ये। एंड देन क्या है, ये सी वाला जो है प्यूपा है। एंड क्या है, ये चौथा वाला जो है ये आपका एडल्ट इस तरीके से हो जाता है, यानी मेटामॉर्फोसिस प्रोसेस से प्रोसेस से गुजरना पड़ता है एक तरीके से। डायरेक्ट इसमें डेवलपमेंट कैसा होता है, तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट देखने को मिलता है। मैंने काफी बार अपने पौधों पे इस तरीके के इंसेक्ट्स देखे, तो मेरे को ये चारों तरह के देखने को मिले। मेरे को आज तक नहीं समझ में आया था कि भाई ये चारों क्या अलग-अलग तरीके के होते हैं ना, लेकिन बाद में जब मैंने इसके बारे में जाना पड़ा तो देन मेरे को मालूम चला कि ये सारे क्या है, एक ही ऑर्गेनिज्म के अलग-अलग फेस हैं, ठीक है। फेस ऑफ डेवलपमेंट में ये अलग-अलग तरीके के दिखते हैं, है ना। कैसा मतलब किस तरीके से ये डेवलप हो जाते हैं। देन उसके बाद हम देखें नीचे, यहाँ पे कुछ ऑर्गेनिज्म के एग्जाम्पल हैं इंसेक्ट्स के। तो यहाँ पे क्या है, ये पहला वाला ये है एफ एफ मेरोपेट्रा है, इसको हम मे फ्लाई कहते हैं, ठीक है। ये शायद मई के समय में ये क्या है, ये आपको ज्यादा देखने को मिलता है, इसलिए मे फ्लाई कहते होंगे। फिर ये ओडोनेटा आप देख सकते हैं, कॉमनली आप हम इसे ड्रैगन फ्लाई या फिर हेलीकॉप्टर भी बहुत सारे बच्चे कहते हैं। देन इसके बाद यहाँ पे क्या है, ऑर्थोपेट्रा, ये आपके क्रिकेट होते हैं, ठीक है, झिंगुर कहते हैं ना इसे, झिंगुर। तो जस्ट ये क्या है, आपके घर के बाहर बोलते रहते हैं रात के समय में, जस्ट ये झिंगुर हो गए। देन उसके बाद हम आ जाते हैं नीचे, आ, ये क्या है, स्ट्रेपसिप्ट्रा, क्या है, स्ट्रेपसिप्टेरा, या फिर ये क्या है, इसका विंग जो होता है ट्विस्टेड विंग होता है, यानी आप देख सकते हैं जस्ट ये क्या है, जस्ट ट्विस्टेड मिलेगा आपको, ठीक है, मुड़ा हुआ टाइप है ना, बहुत ही क्यूट सा लग रहा है देखने में, है ना। देन उसके बाद हम बात करें, ये क्या है, डरमैप डरमैप्टेरा है, इसे हम ईयर विंग भी कहते हैं। क्या है, ईयर विंग। कनखजूरा है क्या ये? नहीं, कनखजूरा है थोड़ी ना ये, जस्ट ये ईयर विंग है, ये भी काफी ज्यादा अजीबोगरीब दिखता है। देन ये प्रोट्यूरा है, जिसको हम प्रोट्यूरन भी कहते हैं। ये देखिए प्रोट्यूरन, जस्ट ये बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। देन आइसोपेट्रा देख रहे होंगे, ये टर्माइट, ये जस्ट क्या है, टर्माइट है। जब ये क्या हो जाते हैं, एडल्ट हो जाते हैं, तो देन इनके पंख निकल आते हैं टर्माइट के, ठीक है, लकड़ी खाते हैं ये। देन उसके बाद है ट्रिकोपेट्रा, जिसे हम कैडिस फ्लाई कहते हैं। ये देखिए कैडिस फ्लाई कुछ इस तरीके से दिखता है, इसके विंग्स में भी काफी वेरिएशन आपको मिल जाएंगे। देन ये देख रहे होंगे हेड लाउस, इसके बारे में कौन नहीं जानता होगा, मेलोफेगा, है ना। ये जस्ट क्या होता है, सिर पे हो जाता है, ये हेड लाउज होता है, ये जू, जिसे जू कहते हैं ना। देन उसके बाद एनोप्लूरा जो है, ये जस्ट आपका बर्ड लाउज होता है, यानी ये आपका किसमें पाया जाता है, बर्ड्स के अंदर, उसके फेदर के अंदर पाया जाता है। देन उसके बाद कुछ और भी हैं जो कि यहाँ पे बताए गए हैं अलग-अलग ऑर्डर में, और ये सारे ऑर्गेनिज्म क्या अलग-अलग ऑर्डर में आते हैं, ठीक है, इनके अलग-अलग ऑर्डर होते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं होमोपेट्रा आपका जो है ये ट्री होपर कहलाता है, ठीक है। जस्ट ये, ये क्या है, ट्री के ऊपर होता है, ट्री होपर इसे कहते हैं। देन उसके बाद मिकोपेट्रा देख सकते हैं आप, इसको स्कॉर्पियन फ्लाई कहते हैं। देन इसके बाद लेपिडोपेट्रा जो है इसे हम बटरफ्लाई कहते हैं। डायपेट्रा के बारे में तो कौन नहीं जानता होगा, ये हाउस फ्लाई है, हमारा कॉमन हाउस फ्लाई जो कि, अ, हमारे घर में आ ही जाते हैं बेचारे, पता नहीं क्यों आ जाते हैं। देन उसके बाद सिलोपेट्रा देखें तो ये बिटल है, ग्रीन लाइक स्ट्रक्चर, ये ग्रीन कलर, कलर होता है इनका, काफी अच्छा दिखता है ये, अ, प्यारा सा। देन उसके बाद क्या है, सिफेनोपेट्रा जो है ये फ्लिया भी कहते हैं हम इसको। तो कुछ ही ऑर्डर हो गए इंसेक्ट्स के जो कि वेरियस ऑर्डर में आपके अलग-अलग टाइप के, अ, ऑर्गेनिज्म देखने को मिलते हैं इंसेक्ट में, ठीक है। अ, तो थोड़ी सी दिक्कत हो रही होगी मुझे पढ़ाने में हो रही है, क्योंकि मेरे को काफ़ी समय से सर्दी वगैरह हो रखा है, तो थोड़ा सा मुझे बताने में दिक्कत होता है, तो कृपया उसका बुरा ना माने। देन उसके बाद ऐसे क्यू में आ जाते हैं, ऐसे क्यू फाइव में यहाँ पे आपका ट्रू फॉल्स पूछा जा रहा है, ठीक है। ट्रू फॉल्स में आपको बताना है भाई कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स, फॉल्स है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि क्लास इंसेक्टा जो है वो लार्जेस्ट क्लास है Animal Kingdom में, तो क्या ये सही है? इसको हम ट्रू कर सकते हैं? तो यस ट्रू करेंगे हम। ये क्या है, Animal Kingdom में सबसे बड़ी क्लास इसकी आ, क्या होती है, इंसेक्टा की होती है। देन बात करें, यहाँ पे लिखा है presence of three pair of legs, main digestive system and the presence of mouth part are the reason the success of the, क्या है, इंसेक्ट्स इन टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट। तो क्या ये सही है? बिल्कुल जी हाँ सही है। ये आपका जो टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में सही है कि फॉल्स है? ये सिर्फ और लेग, लेग तो उनमें भी प्रेजेंट होता था, डाइजेस्टिव सिस्टम, तो पिछले वाले में भी प्रेजेंट होता था। आई एम कंफ्यूज, बताऊंगा मैं आपको, ठीक है, ये होगा कि नहीं, ट्रू होगा कि फॉल्स होगा। देन उसके बाद हम बात करें जो बॉडी है, क्योंकि विंग्स की बात नहीं की गई है ना इसे, चलिए कोई मैं बताता हूँ। ट्रैकल सिस्टम था, हाँ ट्रैकल सिस्टम था, ट्रैकल सिस्टम की बात की गई, ये फॉल्स होगा गाइस, फॉल्स होगा, ठीक है, ये फॉल्स होगा, हाँ मैं श्योर हूँ। देन उसके बाद क्या है, the body of insect is made up of three tagmata. Body जो है थ्री टेगमेटा से बना होता है, तो बिल्कुल सही जी हाँ बिल्कुल सही है। हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन से मिलकर बना होता है ये, इसलिए इसको हम थ्री टेगमेटा बॉडी कहते हैं स्ट्रक्चर। देन उसके बाद ये ट्रू हो गया। उसके बाद ये चौथा जो है इसमें कह रहा है two pair of insect wings, यानी दो पेयर मिल जाएंगे इंसेक्ट विंग के जो आर्टिकुलेटेड होते हैं प्रो और मेसोथोरेक्स पे। क्या ये सही है? अरे हाँ जी बिल्कुल सही है ना, सही है क्या? प्रो और मीजो कह रहा है, नहीं नहीं नहीं, वो मीजो और मेटा में होता है, ये थोड़े सी कंफ्यूज कर देते हैं ना ये लोग, तो ये फॉल्स होगा गाइस, ठीक है। आपका जो, आपके जो विंग्स होते हैं, दोनों पेयर ऑफ जो विंग होते हैं वो आपके प्रो मीजो में नहीं होते, मीजो मेटा में होते हैं, ठीक है, मीजो थोरेक्स और मेटा थोरेक्स में होते हैं। देन उसके बाद क्या है, माउथ पार्ट जो है एडल्ट में वो आइडेंटिकल स्ट्रक्चर होता है despite the difference in their food habitat, ठीक है। इसमें कह रहा है कि जो माउथ पार्ट होता है वो एक एडल्ट का आइडेंटिकल स्ट्रक्चर, उससे हम पहचान सकते हैं कि वो क्या है, उसके फूड हैबिटेट में क्या अंतर है, क्या डिफरेंस है। तो ये ट्रू होगा या फॉल्स होगा? तो ये ट्रू होगा, ठीक है, क्योंकि उनके सकिंग टाइप माउथ से हम मालूम कर लेते हैं, जिनमें क्या है, ग्लिया जो है काफ़ी ज़्यादा लंबा होता है, तो देन उससे हम मालूम कर लेते हैं कि भाई ये बटरफ्लाई होगा और ये क्या है, जस्ट वो सक्कर टाइप माउथ है, है ना, वो जस्ट वो नेक्टर को सक करेगा। देन उसके पास अगर मान लीजिए कि मैंडिबल्स है बड़े-बड़े, तो देन वो क्या है, ग्लिया मतलब छोटा है, तो देन वो क्या है, वो बाइटिंग टाइप उसके माउथ होंगे, ठीक है, बाइटिंग या मैं बोलूँ च्यूइंग टाइप माउथ होंगे। देन उसके बाद ये होमोसील जो है साइट होता है इंटरमीडिएटरी मेटाबॉलिज्म इन इंसेक्ट, तो ये क्या सही है, इंटरमीडिएटरी मेटाबॉलिज्म इन इंसेक्ट? तो बिल्कुल जी हाँ, यहाँ पे जितने भी आपके जो फर्दर आपके जो फंक्शन होते हैं, प्रोसेस होते हैं, वो होमोसील में ही होते हैं। जस्ट आपका गैसियस एक्सचेंज को छोड़ दें तो बाकी जितना भी आपका मेटाबॉलिक एक्टिविटी है, है ना, वो सारा का सारा आपका होमोसील में ही होता है। एक्सचेंज ऑफ गैसेस जो है ट्रैकर सिस्टम में वो इंसेक्ट के अकोर होता है किसके द्वारा, डिफ्यूजन के द्वारा। बिल्कुल जी हाँ, डिफ्यूजन प्रोसेस के ही थ्रू होता है। बाद में जो लिक्विड फ्लूइड होता है जिसमें आपका क्या आता है, ऑक्सीजन डिफ्यूज होके मसल्स तक पहुँच जाता है। देन और भी है क्या, अरे भाई कितने सारे ये ट्रू फॉल्स हैं। देखिए क्या है इसमें कह रहा है कि ऑल एक्वेटिक इंसेक्ट जो है वो डिपेंड करता है डिजोल्व ऑक्सीजन पे, वाटर पे, है ना, आ, मतलब वाटर के अंदर जो डिजोल्व ऑक्सीजन होता है उस पर डिपेंड करता है अपने रेस्पिरेटरी नीड्स को लेके। तो ये होगा गाइस फॉल्स होगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे होते हैं कि इंसेक्ट होते हैं जिनको क्या है जो वाटर में घुले ऑक्सीजन को इंटेक नहीं कर सकते। तो देन उनके पास मैंने बताया था एक अ, जो कि वैसा स्ट्रक्चर होता है, हेयर होता है, जो कि क्या होता है अ, पानी में भीगता नहीं है ना, जस्ट वो वाटर के ड्रॉपलेट्स को कैरी कर लेता है। देन उससे क्या है, वाटर ड्रॉपलेट कह रहा हूँ, ऑक्सीजन को कैरी कर लेता है जस्ट बबल के फॉर्म में, एंड देन उससे वो ऑक्सीजन को इनटेक कर लेता है। Then secretion of prothoracic gland जो है वो रेगुलेट करता है मेटामॉर्फोसिस को इंसेक्ट्स में। तो ये क्या सही है? हाँ बिल्कुल सही है। मेटामॉर्फोसिस हो गया, रिप्रोडक्शन हो गया, है ना, ये सारा का सारा आपका प्रोथोरेसिस ग्लैंड के थ्रू होता है। और भी मैंने बताया थे दो, दो ग्लैंड। देन उसके बाद यहाँ पे लिखा है मैच करना है कॉलम ए को कॉलम बी से मिलाना है। तो अब थोड़ा सा टफ होने वाला है कंपटीशन। तो यहाँ पे देखिए क्या है, सिल्वर फिश की बात की जा रही है। तो सिल्वर फिश जो है वो किसको बिलोंग करता है? तो सिल्वर फिश आपका देखिए यहाँ पे किसको होगा, लिपोपेट्रा नहीं, सिलोपेट्रा, हाइमे हाइमेनोपेट्रा नहीं, एफ एफेमेरोपेट्रा भी नहीं होगा, थाइन क्या है ये, थाइस सेनुरा, ठीक है, थाइसेनुरा को बिलोंग करेगा ई। मेरे को लग रहा है कुछ छूट गया है क्या, क्योंकि मैंने ऑर्डर वगैरह भी बहुत सारे थे इसमें स्पीसीज के, शायद छूट गया क्या। चले कोई नहीं, नहीं नहीं छूटा नहीं है, ठीक है ठीक है। यहाँ पे सिल्वर फिश है, थाइनेसुरा होगा मे बी। ग्रास हॉपर जो है आपका वो किसके, किससे, किससे बिलोंग करेगा? तो मैं डायरेक्ट डायरेक्ट आपको फटाफट बता देता हूँ। ये देखिए ये वाला जो है आपका, ये वाला मैंने ई को मिला दिया, ग्रास हॉपर होगा, यहाँ पे एच होगा, ऑर्थोपेट्रा, ऑर्थोपेट्रा, ठीक है। जब आपने बुक पढ़ा होगा ध्यान से तो मालूम होगा आपको। प्लांट बग की बात करें तो प्लांट बग हो गया आपका हेमीपेट्रा, हाँ हेमीपेट्रा हो गया। ड्रैगन फ्लाई की बात करें तो ड्रैगन फ्लाई आपका हो गया, कौन सा होगा, कौन सा होगा, कौन सा होगा, हाँ ये वाला होगा, ओडोनोपेट्रा, सॉरी ओडोनेटा, हाँ ओडोनेटा। एंड मे फ्लाई की बात करें तो इसका क्या नाम होगा? तो ये होगा मे फ्लाई का आ, हाँ एफ एफेमेरोपेट्रा, ठीक है। एफोमेरोपेट्रा एंड हाउस फ्लाई की बात करें तो इसका तो जानती है यार डायपेट्रा। एंड बिटल की बात करें तो बिटल आपका क्या है? बिटल का आपका होगा सिलोपेट्रा, हाँ सिलोपेट्रा। एंड मॉथ की बात करें तो मॉथ का होगा आपका, ये आपका शायद लिपिडोपेट्रा ही होगा, ठीक है, लिपिडोपेट्रा। अरे भाई कितना गंदा हो गया ये। देन उसके बाद वास्प की बात करें तो वास्प आपका किसको बिलोंग करेगा? तो हाइमेनोपेट्रा को बिलोंग करेगा, ठीक है। और टर्माइट्स की बात करें तो आइसोपेट्रा, ठीक है। तो इसको आप चाहो तो याद रख लेना क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, आप याद कर लेना इसको, ठीक है। तो देन जो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक होने वाला है विजन इन आर्थ्रोपॉड, इसको हम क्या है एक अलग से वीडियो में, अलग से पार्ट में हम इनको पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि काफी ज्यादा ये कॉम्प्लेक्स है विजन इन आर्थ्रोपॉड, ठीक है। तो आई होप सो आप सभी को ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, पसंद भी आया होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है आप सबको टाइम टू टाइम मिलती रहे। एंड देन आप कोई भी क्वेरी वगैरह हो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और जो भी आपके लिए ये क्या कहते हैं, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करिए, ठीक है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, एग्जाम का टाइम है, सबकी हेल्प करिए। थोड़ी सी सर्दी है तो थोड़ा सा पढ़ाने में मुझे प्रॉब्लम हो रहा है, बट क्या करें, ज़रूरी है आप लोगों को सारी टॉपिक्स क्लियर कराना, है ना। अब बाकी आपको कोई भी चीज़ अगर समझ में नहीं आया हो तो मेरे को जरूर बताइएगा कमेंट करके, क्योंकि आप कमेंट करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। तो मिलते हैं इसी वीडियो के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।